तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का जो चैप्टर नंबर ट्वेल्व है उसको एकदम अच्छे तरीके से कंप्लीट करने वाले हैं। चैप्टर नंबर ट्वेल्व का नाम है Tirichh. वैसे नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि कुछ खास चैप्टर नहीं है, लेकिन यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये और बहुत ही अच्छे तरीके से आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। मुझे पता है कि अगर आप लोगों के पास बुक होगा तो आप इस चैप्टर को उलट पलट कर देखे होंगे, तब आप लोगों को पता चला होगा कि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा लंबा है, पंद्रह सोलह पेज का ये चैप्टर है। लेकिन आप लोग को एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस चैप्टर को एकदम शॉर्ट कट करके पूरी कहानी, देखिए कहानी कितनी भी लंबी क्यों ना हो, पढ़ने में मज़ा आता है, आदमी बोर फील नहीं करता है, ठीक है। तो ये चैप्टर क्या है, एक कहानी है और जब इंटरेस्टिंग कहानी हो तो सुनने में भी मज़ा आता है और पढ़ने में भी। तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये कहानी है, एकदम अच्छे तरीके से हम लोग कंप्लीट करेंगे पूरी कहानी को, इतनी लंबी कहानी को एकदम शॉर्ट कट करके और हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बताऊंगी और बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है। इस चैप्टर के जो राइटर हैं uday prakash, इनके बारे में हम लोग बाद में समझेंगे। जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है ना uday prakash के बारे में, सबसे पहले हम लोग इस कहानी, इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेने के बाद तब हम लोग uday prakash के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा देती हूँ, इस कहानी को बताती हूँ कि क्या बताया गया है इस कहानी में, पूरी कहानी है क्या, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो इस कहानी को जब मैं अभी बताने जा रही हूँ ना, तो कुछ देर के लिए आप हमें लेखक समझ लीजिए। इस चैप्टर के लिखने वाले कौन है? लेखक uday prakash। तो कुछ देर के लिए हमको क्या समझ लीजिए आप लोग, लेखक समझ लीजिए और ऐसा समझिए कि मैं, मैं ही कहानी बता रही हूँ, यानी कि लेखक ही कहानी बता रहा है, ठीक है ना। कुछ क्षण के लिए, कुछ समय के लिए आप हमको क्या समझ लेना है, लेखक समझ लेना है। तो देखिए कहानी इस तरह से है कि इस कहानी, इस घटना का संबंध मेरे पिताजी से है। मेरे पिताजी से मतलब लेखक के पिताजी से। अभी मैं कुछ देर के लिए लेखक बन गई हूँ, इसका मतलब मैं अपने बारे में बात करूँगी तो आप लोगों को समझना है लेखक से, ठीक है। तो इस घटना का संबंध, इस कहानी का संबंध मेरे पिताजी से है। मेरे पिताजी मतलब लेखक के पिताजी से है, मेरे सपनों से है, शहर से है और शहर के प्रति जन्मजात जो भय होता है उससे भी है। शहर के प्रति जो जन्मजात भय है इसका मतलब क्या, ऐसे सुने होंगे आप लोग, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि शहर में नहीं रहना चाहिए क्योंकि शहर में जितने भी लोग होते हैं ना वो अपने काम से मतलब रखते हैं, कोई किसी का अपना नहीं होता है। आप अपना काम करो, तुम अपना काम करो, सभी लोग अपने अपने काम में लगे रहते हैं, किसका किसके साथ क्या हुआ कोई नहीं रहता है वहाँ पर देखने के लिए, किसी के साथ किसका एक्सीडेंट हो गया या फिर मतलब एक बिल्डिंग पर बहुत सारे लोग रह रहे हैं, आपका कमरा अलग है, दूसरे आपके पड़ोसी का कमरा अलग है, आपको कुछ हुआ तो आपको देखने नहीं आता है, मतलब अपने काम से काम रहता है शहर के लोगों को। और यहाँ तक कि शहर में हमें रोड का पता नहीं चलता है, हम कहाँ पर हैं, किस जगह पर हैं। ये जो शहर के प्रति जो जन्मजात भय है, बचपन से ही, जन्म से ही भय लगा रहता है, उससे भी संबंधित है ये कहानी। इतना तो समझ में आ गया आप लोगों को कि इस कहानी का संबंध मेरे पिताजी से है, मेरे सपनों से है, शहर से है और शहर के प्रति जन्मजात भय से भी है। देखिए, ये तब की बात है, तब की घटना है जब मेरे पिताजी की उम्र पचपन साल थी, यानी कि मेरे पिताजी पचपन साल के थे। मेरे पिताजी मतलब लेखक के पिताजी, ठीक है। जब मेरे पिताजी पचपन साल के थे तब की ये घटना है। पिताजी तो मेरे बहुत ही ज़्यादा मतलब मोटे नहीं थे, बहुत ही ज़्यादा दुबले, दुबला शरीर था, मतलब दुबले थे और उनका जो बाल था ऐसे लग रहा हो कि मक्के के भुए जैसा, मक्का का भुआ आप लोग देखे हैं ना, बिल्कुल उसी तरह उनका बाल था और ऐसे फूक दो तो उड़ जाएगा, ऐसा बाल होता है ना, तो उसी तरह मेरे पिताजी का था। मेरे पिताजी जो है ना बोलते कम थे और सोचते ज़्यादा थे और इसीलिए जब भी वो बोलते थे ना तो दिल को सुकून मिलता था, क्योंकि जो इंसान कम बोलता है ना सोचता बहुत ज़्यादा है, तो टेंशन लगी रहती कि पता नहीं ये क्या सोच रहा है, कोई टेंशन तो नहीं लेकर बैठा है। और जब वो बोलना स्टार्ट करता है तब जाकर राहत मिलती है कि चलो बोल रहा है, कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह मेरे पिताजी थे, बोलते बहुत कम थे, सोचते बहुत ज़्यादा, ठीक। और होता ये था कि मेरे पिताजी बहुत सारे मतलब सभी भाषा बोल लिया करते थे और जब ये बोलते कम थे तो हम लोगों के अंदर, मैं यानी कि लेखक की बात हो रही है, मेरे अंदर और मेरे जितने भी भाई बहन हैं उनके अंदर डर होता था कि बोल नहीं रहे हैं, डांट देंगे। बहुत जो लोग कम बोलते हैं ना उनसे डर भी लगता है, डांट देंगे तो क्या होगा या फिर पीट देंगे तो क्या होगा, ठीक है ना। तो मेरे पिताजी से मुझको बहुत ज़्यादा डर लगता था और मेरे जो भाई बहन थे उनको भी डर लगता था, क्योंकि मेरे पिताजी रहस्यमयी तरीके से रहते थे और इसी तरह जितने भी गाँव के लोग थे उनसे डरते थे। मेरे पिताजी सभी तरह की भाषाओं को बोल लिया करते थे। अब मेरे पिताजी का नाम भी जान लीजिए। मेरे पिताजी का नाम था राम स्वारथ प्रसाद। याद रखिएगा, राम स्वारथ प्रसाद, मैं लिख भी दे रही हूँ, राम स्वारथ प्रसाद, ठीक है। और ये बकेली ग्राम पंचायत के क्या थे, प्रधान थे, बकेली ग्राम पंचायत के। मेरे पिताजी जो हैं वो बकेली ग्राम पंचायत के प्रधान भी थे और यहाँ तक कि एक स्कूल के अध्यापक भी थे। तो बकेली ग्राम पंचायत याद रखिएगा, इसके प्रधान भी थे। मुझे अपने पिताजी पर गर्व था और हमें भी अपने पिताजी का संतान होने पर गर्व था। मेरे पिताजी जो है ना साल में एक आध बार लेकर जाते थे घुमाने के लिए, मुझे, मेरे भाई बहनों को, मतलब अपने पूरे परिवार को साल में एक आध बार, एक दो बार घूमने घुमाने के लिए लेकर जाते थे। और जब ले हम लोगों को लेकर चलते थे तो मुंह में तंबाकू रख लेते थे और एकदम मुंह बंद करके, और यही कारण था जिसकी वजह से मेरे पिताजी कम बोला करते थे, क्योंकि मुंह में तंबाकू रखे रहते थे, मुंह बंद तो फिर बोलेंगे कैसे। तो मेरे पिताजी जो है वो मुंह में तंबाकू रखकर और पीछे हाथ बांध कर एकदम चुपचाप चलते थे ऐसे, ठीक है। और उनकी ये जो चुप्पी थी ना, उनकी चुप्पी हमें बहुत गंभीर, गौरवशाली, आश्चर्यजनक और भारी भरकम लगती थी। अब कोई भी इंसान है, मतलब मेरे पिताजी मुंह में तंबाकू रखकर बोलेंगे नहीं, एकदम चुपचाप चबाते हुए एकदम भारी भरकम इस तरह चलेंगे, तो उनकी चुप्पी क्या कैसी लगती थी, एकदम गंभीर, ऐसे सोच रहे हो जैसे कि गौरवशाली, आश्चर्यजनक और भारी भरकम दिखती थी। ऐसा लगता था कि अभी हम उनको कुछ बोल देंगे तो फिर डांट पड़ेंगे हमको, ठीक है ना। तो इस तरह होता था। और बीच बीच में जो है ना, मेरी जो बहन है, मेरी बहन मतलब लेखक की बहन, मेरी बहन जो है वो कुछ सवाल करती पिताजी से तो मैं ही जवाब दे देता था, ठीक है। लेखक बोल रहे हैं कि मैं ही जवाब दे दिया करता था। मैं नहीं चाहता था कि पिताजी को तकलीफ़ हो, क्योंकि उनको बोलने के लिए मुंह में से तंबाकू की पिक निकालनी होगी, फिर जहाँ सोच रहे थे उस दुनिया को छोड़कर और फिर यहाँ पर आना होगा, ठीक है ना, बात, अ, सवाल का जवाब देने के लिए। इसीलिए जब मेरी बहन कुछ पूछती थी, रास्ते में चलते थे और उस, उसको कुछ पूछना, सवाल पूछना रहता था, तो मतलब पिताजी के बोलने से पहले ही मैं उसका जवाब दे दिया करता था। और मेरी बहन का ज़्यादातर मतलब ज़्यादा कठिन भी सवाल नहीं होता था, वो एकदम आसान सा सवाल पूछती। बहन का सवाल होता कि सामने छिवले की सूखी टहनी पर बैठी उस चिड़-, चिड़िया को क्या कहते हैं, और मैं सभी चिड़ियों के नाम जानता था और इसीलिए मैं अपनी बहन को बता दिया करता था कि सामने छिवले की सूखी टहनी पर जो चिड़िया बैठी है ना, उसका नाम है नीलकंठ, और द-, दशहरे के दिन उसे ज़रूर देखना चाहिए। और हाँ, जब मेरी बहन सवाल पूछती उसका जवाब देना भी बहुत बड़ा जोखिम का काम होता था, क्योंकि ये डर लगा रहता था कि अगर मैं गलत उत्तर दिया तो फिर पिताजी मुझको डांटेंगे, ठीक है ना। तो सही सही आंसर भी देना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। कौन बोल रहे हैं? लेखक बोल रहे हैं। अब देखिए हुआ क्या, मेरी और मेरी माँ दोनों की कोशिश यही रहती थी कि पिताजी को कोई तकलीफ़ ना हो, ठीक है ना। हम हमेशा उनके कामों में हाथ भी बटाते थे, हम कोई भी उनको तकलीफ़ नहीं देना चाहते थे, क्योंकि पिताजी जो है ना सारे कामों को देखा करते थे। घर में कोई भी प्रॉब्लम आ जाती तो घर बैठे ही वो प्रॉब्लम का, उन परेशानियों का समाधान कर दिया करते थे, ठीक है। एक दिन की बात है कि मेरी स्कूल की फ़ीस नहीं जमा हुई थी, तो मेरे पिताजी जो है ना वो चुपचाप थे, दो दिनों से कुछ नहीं बोल रहे थे। माँ को लगा कि मतलब पिताजी जो है ना भूल गए हैं शायद, या फिर उनके पास इस समस्या का समाधान नहीं है। तो तीसरे दिन, तीसरे दिन जो है ना सुबह सुबह पिताजी ने मुझे एक पत्र लिफाफे में रख कर दिया और शहर के डॉक्टर पंत के पास भेजा। देखिए सभी लोगों को ऐसा लग रहा था कि पिताजी जो है ना फीस की बात भूल गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। पहला दिन चुप रहे मेरे पिताजी, दूसरा दिन चुप रहे, लेकिन तीसरे दिन जो है ना मेरे पिताजी सुबह सुबह मुझे एक पत्र लिफाफे में रख कर दिया और शहर के डॉक्टर पंत के पास मुझे भेज दिया कि ले जाकर शहर के डॉक्टर जो पंत हैं उनको दे दो। और मुझे बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य हुआ कि डॉक्टर पंत, जब मैं उनके घर गया ना तो मेरी बहुत ही ज़्यादा मेहमान नवाजी किए। डॉक्टर पंत ने मुझे शरबत भी पिलाई, अपने घर के अंदर ले जाकर अपने बेटे से परिचय भी कराया और सौ सौ रुपये के, मतलब सौ सौ रुपये के तीन नोट मुझे दिए। याद रखिएगा, सौ सौ के कितने नोट? तो तीन नोट, यानी कि तीन सौ रुपये डॉक्टर पंत ने मुझे दिए, मतलब कि लेखक को दिए, और ये और कुछ नहीं था, ये हमारे स्कूल की फ़ीस था। ठीक है, हमें तो स्कूल की फ़ीस मिल गई, लेकिन पिताजी पर हम बहुत ही ज़्यादा गर्व करते थे, उनसे प्यार भी करते थे, उनसे डरते भी थे, और उनके होने का एहसास ऐसा ऐसा था जैसे हम किले में रह रहे हों। मतलब हमें अपने पिताजी पर गर्व भी था, हम उनसे प्यार भी करते थे, डरते भी थे, और जब पिताजी हमारे साथ रहते थे ना तो उनका एहसास ऐसा था जैसे हम किसी किले में रह रहे हों, और वो किला समुद्र के बीच में है और उस किले की दीवार बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, जिसके मतलब उस किले के ऊपर बाहर से तोप भी चले ना तो वो किले का जो आप बोल सकते हैं दीवार है वो टूटे ना। मतलब पिताजी जब हमारे पास रहते थे ना तो हमें एक तरह से शक्ति का अनुभव होता था कि हमारे पिताजी हमारे साथ हैं, अब हमें हमारा कोई कुछ नहीं कर सकता। और उस किले में हम बेफिक्र होकर खेल सकते हैं, कूद सकते हैं और गहरी नींद में रात को सो भी सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, हमारी दुनिया है, हमारा किला है, इस तरह होता था। और सही बात है, पिता का जो साया होता है ना, माता और पिता ज़िंदगी में दोनों ज़रूरी है। माता और पिता जो है ना, ज़िंदगी का एक बहुत ही ज़्यादा अनमोल और सुनहरा गिफ्ट है। बहुत सारे लोग जो है ना माता पिता का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। मतलब क्या ही बताऊं, माता पिता का महत्व उन लोगों से जाकर पूछिए जिनके पास, जिनके सर पर माता पिता का साया नहीं है। वो बताएंगे कि माता पिता का महत्व क्या होता है। देखिए होता क्या है, माता और पिता दोनों रहेंगे ना तो आप ज़िंदगी भर खुश रहेंगे। पिता आपके भविष्य को देखकर, फ्यूचर को देखकर, आप भविष्य में खुश रहे ये देखकर आपको प्रेजेंट यानी कि वर्तमान में डांटता है। लेकिन माँ जो होती है ना, आपको प्रेजेंट में खुश रखने के लिए यानी कि वर्तमान में खुश रखने के लिए पिता की डांट से बचाती है, ताकि आप प्रेजेंट में खुश रहो। और पिता जो है ना आपके भविष्य को बनाता है, भविष्य को खुश रखने के लिए आपको डांटता है। तो सोचिए पिता और माता दोनों का होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लाइफ में। और जिसके ज़िंदगी में माता और पिता का साया है ना, वो बहुत ही ज़्यादा खुशनसीब इंसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हुआ क्या, जिस दिन मैं डॉक्टर पंत के पास गया था उस दिन जब शाम को लौटा वापस शहर से अपने गांव, तो मुझे पता चला कि उस दिन शाम को जंगल में पिताजी को Tirichh ने काट लिया है। लो भाई, Tirichh चैप्टर का नाम है और यहाँ पर Tirichh ने काट लिया। आखिर Tirichh कहते किसे हैं? तो सुनिए, Tirichh जो है ना वो एक जहरीला लिजार्ड का नाम है। लिजार्ड मतलब छिपकली। सांप के जहर से भी सौ गुना जहर उस छिपकली के अंदर पाया जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं Tirichh। ठीक है ना, Tirichh मतलब छिपकली में बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती है, छिपकली की बहुत सारी प्रजातियां हैं ना, तो उसी का एक प्रजाति का नाम है Tirichh। Tirichh का मतलब क्या, एक बहुत ही ज़्यादा जहरीला छिपकली। ठीक है ना, तो जहरीला छिपकली ने काट लिया था।
ठीक है, तो बहुत सारे लोग जो है ना गांव के इकट्ठा हो गए थे। देखिए गांव की बात ही अलग है, शहर में कोई देखने के लिए नहीं जाता किसको क्या हुआ किसको क्या नहीं हुआ, लेकिन गांव में जो है ना मेरे पिताजी को जब Tirichh ने काट लिया था, शाम का वक्त था, लालटेन जल रहा था, पिताजी ज़मीन पर बीच में बैठे हुए थे और सभी गांव के लोग आ गए, भीड़ लग गई, गांव के लोग क्या हुआ क्या हुआ, ठीक है, सभी लोग आए और पिताजी का हाल चाल पूछने लगे। गांव का जो चुटुआ नाई था, नाई का क्या नाम था, चुटुआ, तो गांव का चुटुआ नाई था वो भी आया और अरंड के पत्ते और कंडे की राख से जहर उतारा। मतलब ये जो Tirichh ऐसा छिपकली है ना, ऐसा ये जीव है जो किसी भी इंसान को काट लेना तो उसकी मौत तो निश्चित है, इंसान मर जाता है। ठीक है, तो पिताजी को अब Tirichh ने काट लिया था, जहर फटाफट उतारा गया, चुटुआ नाई आया और फटाफट, अ, जो है ना अरंड के पत्ते और कंडे की राख से मेरे पिताजी का जहर उतारा। Tirichh को मैंने एक बार देखा था। कौन बोल रहे हैं? लेखक बोल रहे हैं। तो Tirichh को मैंने एक बार देखा था तालाब के किनारे दोपहर में, जब खूब गर्म बड़ी-बड़ी चट्टानों चट्टानें थी। तालाब के किनारे दोपहर में जब तेज एकदम सीधा धूप पड़ता है चट्टानों पर, तो वो बहुत ही ज़्यादा गर्म चट्टानें हो गई थी। खूब गर्म बड़ी-बड़ी चट्टानों के किसी दरार से निकलकर पानी पीने तालाब की ओर जा रहा था। बोल रहे हैं लेखक कि Tirichh को मैंने एक बार देखा था, कहाँ पर? तो तालाब के किनारे दोपहर में खूब गर्म बड़ी-बड़ी चट्टानों के किसी दरार से निकलकर वो जो Tirichh है पानी पीने के लिए तालाब में जा रहा था, तब मैं उस Tirichh को देखा था। मेरे साथ थानू भी था। अब बात आती है कि ये थानू कौन है, तो थानू याद रखिएगा, थानू मेरा सबसे प्रिय मित्र है। क्या है? मेरा सबसे प्रिय मित्र, मेरा मतलब लेखक का, ठीक है। तो मेरा सबसे प्रिय मित्र थानू भी मेरे पास था जब मैं पहली बार Tirichh को देखा था। और थानू ने मुझे बताया कि Tirichh में काले नाग से भी सौ गुना ज़्यादा जहर होता है। और थानू ने ये भी बताया कि सांप तो तब काटता है ना जब उसके ऊपर पैर पड़ जाए गलती से, या फिर उसे ज़बरदस्ती कोई तंग करे, तब सांप दौड़ता है काटने के लिए। लेकिन ये जो Tirichh होता है ना, सिर्फ नज़रें मिलते ही दौड़ जाता है काटने के लिए, पीछे पड़ जाता है। नज़रें मिली और पीछे लग गया। और कभी भी Tirichh से बचने के लिए हमें सीधा नहीं दौड़ना चाहिए, बल्कि टेढ़ा मेढ़ा गोल मोल होकर दौड़ना चाहिए या फिर भागना चाहिए। क्योंकि जब हम लोग दौड़ते हैं ना तो ज़मीन पर सिर्फ अपने पैर के निशान ही नहीं छोड़ते, बल्कि हवाओं में अपने शरीर के गंध को भी छोड़ देते हैं। और इसी के सहारे जो है ना Tirichh हमारा पीछा करता है। ज़मीन पर अपने पैर का निशान भी देखता है और उसके साथ साथ गंध को भी सूंघता है, ठीक है ना, जो हमारे शरीर का गंध छूट गया रहता है उसके सहारे Tirichh हमारा पीछा करता है। और थानू ने हमें ये भी बात बताया कि जब आपकी नज़रें Tirichh से मिल गई हो, Tirichh आपका पीछा कर रहा हो काटने के लिए, तो उससे बचने का और Tirichh को चकमा देने का सिर्फ एक ही उपाय है कि आप सबसे पहले पास पास कदम रख के कुछ दूर तक एकदम जल्दी जल्दी दौड़ कर जाएं। मतलब कुछ दूरी तक आप लोग एकदम पास पास कदम रख कर दौड़ें और खूब जल्दी जल्दी, और फिर उसके बाद से चार पांच बार एकदम लंबी लंबी छलांग लगा कर दौड़ें। इससे होगा ये कि जहाँ पर आपका निशान रहेगा, पास पास जहाँ पर कदम रखकर दौड़े रहेंगे, वहाँ पर तो Tirichh जो है ना जल्दी जल्दी आपका पीछा कर लेगा, वहाँ पर उसकी रफ्तार बढ़ जाएगी। लेकिन जहाँ से आपने लंबी लंबी छलांग मारी है ना, वहाँ पर पहुँचने के बाद Tirichh उलझन में पड़ जाता है, सोचता है कि अरे ये क्या हुआ, पैरों के निशान क्यों नहीं मिल रहे हैं और गंध भी क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि आपने लंबी लंबी छलांग मारी है ना, इसी वजह से। तो यहाँ पर आप थोड़े देर के लिए Tirichh को चकमा दे सकते हैं, उलझन में डाल सकते हैं, लेकिन ये Tirichh भी बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी होता है। ये तब तक भटकता रहता है जब तक कि इसको अगले पैर का निशान ना मिल जाए, तब तक ये भटकता रहता है, ढूंढते रहता है, ढूंढते रहता है। ठीक है ना। तो यहाँ तक तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब आगे की कहानी किस तरह है मैं आप लोग को समझाती हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं आगे क्या हुआ। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ, क्योंकि अभी मैं लेखक बनी हुई हूँ ना। चलिए, मुझे Tirichh के बारे में दो बातें पता थी, मुझे यानी कि लेखक को, मुझे Tirichh के बारे में दो बातें पता थी। पहली ये कि Tirichh आदमी को काटने के बाद वहाँ से भागकर किसी जगह जाकर पेशाब कर देता है और फिर उसमें लोट जाता है। अगर Tirichh ने ये सब कर लिया तो समझिए कि आदमी बच नहीं सकता है, उसका तो मरना निश्चित है। इसीलिए Tirichh के काटने के बाद उसको किसी जगह जाकर पेशाब करने से पहले और उसमें लोटने से पहले या तो उस Tirichh को मार दो या फिर किसी नदी, कुएं या फिर तालाब में जाकर डुबकी लगा लो। ऐसा करने से आप बच सकते हैं, बचने के चांसेस हैं। तो ये बात पहली बात हो गई। दूसरी बात ये कि Tirichh से नज़र टकराते ही वह काटने के लिए दौड़ पड़ता है और इसीलिए कभी भी Tirichh से नज़रें मत मिलाओ। ये दो बात जो है ना हमेशा मतलब मुझे याद थी, Tirichh के बारे में पता थी। पहली कौन सी बात याद रखिएगा, Tirichh आदमी को काटने के बाद किसी जगह भाग कर जाकर पेशाब कर देता है और फिर उसमें लौट जाता है। अगर ये कर दिया Tirichh तो फिर आदमी का तो मरना निश्चित है, वो पक्का मरेगा। लेकिन पेशाब करने और लौटने से पहले अगर आप उसको मार देते हो या फिर किसी नदी, कुएं या फिर तालाब में जाकर आप बोल सकते हैं डुबकी लगा लेते हो तो आप बच सकते हैं। और दूसरी बात ये कि Tirichh से नज़र टकराते ही वो काटने के लिए दौड़ पड़ता है, इसीलिए आप कभी भी Tirichh से नज़रें ना मिलाएं किसी भी परिस्थिति में। ठीक, ये दो बातें पता थी मुझको। और जिस तरह सभी बच्चे बचपन में डरते थे, मैं भी बचपन में बहुत ही ज़्यादा डरता था Tirichh से। ठीक है, मेरे दो स्वप्न में, दो स्वप्न मतलब मेरे बुरे सपने के सबसे बड़, सबसे खतरनाक पात्र दो ही थे।
मेरे बुरे सपने के सबसे खतरनाक पात्र, सबसे खतरनाक कैरेक्टर, किरदार दो ही थे, एक हाथी और दूसरा तिरिछ। हाथी तो फिर भी दौड़ते दौड़ते हार जाता था। मैं जब भी, भी सपना देखता था ना, तो सपने में हाथी आता था और हाथी मुझको मतलब मारने के लिए दौड़ता था, तो मैं जल्दी जल्दी भागता था, दौड़ता था और दौड़ते दौड़ते मैं कभी पेड़ पर चढ़ जाता था, कभी कभी उड़ने लगता था। सपने की बात हो रही है। तो हाथी मेरा पीछा करता था और दौड़ते दौड़ते फिर भी हाथी थक जाता था ना, लेकिन तिरिछ, तिरिछ जब सपने में आता था ना, तो इसका सपना बहुत ही ज़्यादा भयानक होता था। इसकी कोई जगह तय ही नहीं थी, ये कहीं पर भी किसी भी वक्त आ जाता था। मैं कहीं से जा रहा हूँ या फिर सपने में, ये सपने की बात हो रही है, सपने में मैं कहीं जा रहा हूँ, कहीं से भी जा रहा हूँ, कहीं पर भी इसका कोई जगह तय नहीं था, कहीं पर भी किसी भी वक्त ये आ जाता था। मैं इसके इंद्रजाल में बंधता चला जाता था। दर्रारों के बीच में से निकल आता था या फिर पुरानी इमारतों के पिछवाड़ों से, झाड़ी से, झाड़ी के पीछे से, या फिर बाज़ार में मिल जाता था तिरिछ। कभी-कभी होता था कि सिनेमा हॉल ही में मिल जाता था, और कभी-कभी ऐसा होता था कि सपनों में मुझे लगता था कि मेरे घर ही में तिरिछ आ गया है, मतलब अपने घर में ही तिरिछ मिल जाता था मुझे, ऐसा होता था। और मैं कितना भी कोशिश करता कि तिरिछ से मेरी नज़रें ना मिले, लेकिन तिरिछ की नज़रें ऐसी थी ना, ऐसे ही अपने माया जाल में फंसा लेता था कि मैं अपने मतलब आँखों को, अपनी नज़रों को रोक नहीं पाता था और किसी ना किसी तरह तिरिछ से मेरी नज़रें मिल जाती थी। और उसके बाद क्या, तिरिछ मुझको काटने के लिए दौड़ाने लगता, मेरे पीछे आने लगता, मैं भागता, मेरे पीछे पीछे तिरिछ भागता, मैं आगे आगे, तिरिछ पीछे पीछे, और मैं अपनी जान बचाने की पूरी कोशिश करता। जो भी बातें मुझे बताई गई थी, मैं सीधा नहीं भागता, मैं टेढ़ा मेढ़ा गोल गोल चक्कर लगाकर, गोल गोल चक्कर लगाकर दौड़ता भागता तिरिछ से बचने के लिए कि मुझे ना काटे, ठीक है। और तिरिछ मेरे पीछे पीछे काटने के लिए दौड़ते चला आता। उसके बाद से क्या हुआ, उसके बाद हुआ ये कि मैं जल्दी जल्दी मतलब पास पास कदम रखकर जल्दी जल्दी कुछ दूर तक दौड़ा, फिर उसके बाद से लंबी लंबी छलांग लेकर मतलब बहुत तेज़ भागा, लेकिन फिर भी मेरी हज़ार लाख कोशिश करने के बावजूद भी तिरिछ चकमा नहीं खाता था। तिरिछ मेरे पीछे पीछे चला आता था। और कभी-कभी ऐसा लगता था कि मैं अपने मौत के बहुत ही ज़्यादा करीब हूँ। ये तिरिछ जो है ना, मुझे बहुत घाघ, समझदार, चतुर और ख़तरनाक लगता। तिरिछ की आंखों में मेरे लिए परिचय की जो चमक दिखती ना, उससे मुझे लगता कि तिरिछ मेरा एक ऐसा शत्रु है, एक ऐसा दुश्मन है जिसे मेरे दिमाग में आने वाले हर विचार के बारे में पता है। मैं जो भी सोचता कि अब मैं इधर से भागूंगा, इधर से दौड़ूंगा, वो तुरंत समझ जाता, पता नहीं कैसे, और मेरी हर कामयाब कोशिश को वो फेल कर देता था, नाकामयाब कर देता था।
मतलब मेरा जो सपना था ना, सबसे खतरनाक सपना ये Tirichh को लेकर था। खौफनाक सपना किससे संबंधित था? Tirichh से। वही खौफनाक सपना होता था जिसमें Tirichh रहता था। कहीं पर भी मैं कितना भी बचने की कोशिश कर लूँ, ये Tirichh मुझे भागने नहीं देता था, मेरा पीछा करते रहता। मैं कितना भी उड़ने की भी कोशिश करता, टेढ़ा मेढ़ा दौड़ने की भी कोशिश करता, लेकिन मैं, मेरा सारा जो प्रयास है ना, सारा प्रयास विफल हो जाता। भागते भागते मेरा पूरा शरीर थक जाता, फेफड़े फूल जाते, मैं पर, मैं पसीने में लथपथ होकर बेदम होने लगता और एक बहुत ही डरावनी सुन कर देने वाली मृत्यु मेरे बिल्कुल करीब आने लगती। मैं बहुत ही ज़्यादा थक जाता, भागते भागते मेरा पूरा शरीर थक जाता, फेफड़े फूल जाते, मैं पसीने में लथपथ होकर बेदम होने लगता और एक बहुत ही डरावनी सुन कर देने वाली मृत्यु मेरे बिल्कुल करीब आने लगती। अब ऐसा लगता कि अब मेरी मृत्यु तो निश्चित है, अब मैं मर जाने वाला हूँ। और मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखता था, कभी माँ को, कभी पिताजी को, कभी अपने प्यारे मित्र थानू को। और फिर उसी वक्त मैं जान जाता कि ये तो मेरा सपना है। मैं सपने में भी कितना भी कोशिश करता कि मैं जग जाऊं, पूरा चीखता था, चिल्लाता था जगने के लिए, पूरी कोशिश, मेरा पूरा प्रयास रहता कि मुझे पता है कि हाँ ये सपना है, मैं चीखूंगा, चिल्लाऊंगा, बोलूंगा ज़ोर ज़ोर से तो ये जो मेरा सपना है ये टूट जाएगा और उसके बाद से मैं जग जाऊंगा। मैं पूरी कोशिश करता और ऐन मौके पर मेरा नींद जो है ना, यानी कि मेरा सपना जो है वो टूट जाता था, यानी कि मेरी नींद खुल जाती थी। जब मेरी मृत्यु सबसे करीब होती थी, अब मैं मरने वाला होता था ना, तभी मैं ज़ोर ज़ोर से चीखता था, चिल्लाता था और उस वक्त मेरी नींद खुल जाती थी, मेरा सपना टूट जाता था। ऐसा होता था। माँ बतलाती थी कि मुझे सपने में बोलने और चीखने की आदत है। ऐसे में मेरी माँ को मुझे जगा देना चाहिए था, लेकिन माँ मेरे सर पर हाथ रखकर, सहलाकर और फिर से चादर ओढ़ाकर मुझे सुला देती थी और मुझे उस खौफनाक सपने में, उस भयानक दुनिया में अकेले ही छोड़ दिया करती थी। और मैं उस भयानक दुनिया में अकेला अपनी जान को बचाने के लिए दौड़ता रहता, भागता रहता, एकदम पसीने से मैं लथपथ रहता और मुझे अकेले वो जंग लड़ना पड़ता था। आवाज़ ही ऐसे मौके पर मेरा सबसे बड़ा अस्त्र था। मुझे अनुभव मिल गया था, ये हर रोज़ खतरनाक, ये भयानक सपना आता था Tirichh का, और अनुभव के आधार पर मुझे पता चल गया था कि आवाज़ ही एक ऐसा अस्त्र है जो मुझे बचा सकता है। आवाज़ यानी कि अगर मैं ज़ोर ज़ोर से चीखूँ, चिल्लाऊँ ना, तब मैं अपने सपनों से, मेरा सपना टूट सकता है और मैं, मेरा नींद खुल सकता है। मतलब अपने सपनों में Tirichh से, Tirichh को काटने से बचने के लिए मेरा सबसे बड़ा अस्त्र क्या था? आवाज़। अगर मैं ज़ोर से चीखूंगा, चिल्लाऊंगा तो मेरा नींद जो है ना टूट जाएगा और फिर मेरा सपना टूट जाएगा और फिर मैं जग जाऊंगा। इसीलिए लेकिन जब मैं सपना सुनता था, सो जाता था और सपना सुनता था, तो फिर ये अस्त्र की याद ही नहीं आती। वो Tirichh मेरा पीछा ऐसे करता ना कि मुझे याद ही नहीं पड़ता था कि मैं चिल्लाऊं, चीखूं। मैं भागते भागते दौड़ते दौड़ते थक जाता था और जब मेरी मृत्यु सबसे करीब होती ना, तब मुझे याद आता अपने अस्त्र की और तब मैं चिल्लाता था। जब मेरी मृत्यु सबसे नज़दीक होती, Tirichh मुझे काटने वाला होता, तब मुझे अपने अस्त्र अस्त्र की याद आती, आवाज़ की, और मैं ज़ोर से चीखता चिल्लाता था। ऐसा लगता था कि अब मैं बच नहीं पाऊँगा और उस वक्त मुझे अपने अस्त्र की याद आती थी और मैं ज़ोर से अपनी माँ, थानू, पिताजी को चिल्लाता था। एकदम ज़ोर ज़ोर से पूरा आंखें फाड़ने की कोशिश करता, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने की कोशिश करता ताकि मैं सपनों से जग जाऊं, मेरी नींद खुल जाए। और अहम मौके पर मेरा नींद खुल भी जाता था कभी-कभी। ठीक है, कई बार माँ मुझसे पूछती थी कि क्या हो गया, क्या हुआ था तुम्हें सपने में। अब मेरे पास उतनी भाषा नहीं थी, उतने शब्द नहीं थे कि हर एक एक चीज़ को मैं विस्तार से बता पाऊँ। मेरे सपने में क्या क्या हुआ, इन सभी चीज़ों को विस्तार से बता पाऊँ, उसके लिए मेरे पास शब्द ही नहीं थे। मैं अंत में हार कर माँ से सिर्फ इतना ही कह देता कि वो कुछ नहीं माँ, बहुत ही खतरनाक भयानक सपना था, बस इतना ही कह देता। मैं क्या बताऊं माँ से, मेरे पास शब्द ही नहीं थे। इतना मैं डर जाता था कि मैं माँ से बता नहीं पाता था और अंत में हार कर मैं सिर्फ अपनी माँ से कह देता था कि बहुत ही भयानक सपना था। और मुझे शक था कि मेरे पिताजी को उसी Tirichh ने काटा था जो मेरे सपनों में आता है। मुझे शक था कि मेरे पिताजी को उसी Tirichh ने काटा है जो मेरे सपनों में आता है। पिताजी को तो पैर में Tirichh ने काट लिया था। बहुत ही ज़्यादा घबराहट हो रही थी, बेचैनी भी हो रही थी कि अब क्या होगा। लेकिन ये बात सुनकर संतुष्टि मिली कि जैसे ही Tirichh ने पिताजी को काटा था ना, तो पिताजी ने Tirichh का पीछा करते हुए तुरंत उसको मार दिया था। नहीं तो Tirichh जाकर किसी जगह पेशाब कर देता और उसमें लौट जाता, तो फिर बचने का कोई चांस नहीं रहता। तो इस बात की खुशी थी, मैं निश्चिंत हो गया था कि चलो पिताजी ने उस Tirichh को तुरंत ही मार दिया, ठीक है। और मैं बहुत ही ज़्यादा खुश था कि चलो पिताजी ने मार दिया Tirichh को। एक तो कारण ये कि पिताजी बच जाएंगे अब, इस बात की खुशी थी कि पिताजी ने Tirichh को मार दिया और उसके बाद से अब पिताजी बच जाएंगे। और दूसरा कारण ये था कि मेरा जो सबसे खौफनाक, खतरनाक और मेरा जो सबसे परिचित शत्रु था Tirichh, वो मर चुका है। मेरे पिताजी ने उसे मार दिया है, उसका वध हो चुका है। अब मैं अपने सपनों में आज़ादी से घूम सकता हूँ बिना किसी डर के, सीटी बजा सकता हूँ, दौड़ सकता हूँ, खेल सकता हूँ। अब मुझे किसी चीज़ का कोई डर नहीं है, ठीक है ना। इसी वजह से मैं बहुत ज़्यादा खुश था उस रात।
हमारे घर में भीड़ लगी हुई थी क्योंकि पिताजी की झाड़ फूक चल रही थी और जहाँ पर Tirichh ने काटा था ना, उस जगह पर कांटे को निकाल कर उस जगह को चीर कर जख्म से खून भी निकाला गया ताकि खून में जो जहर होगा वो भी निकल जाएगा। और उसके बाद से जो कुएं में छिड़कने वाली लाल दवा होती है पोटेशियम परमैंगनेट, उसको भरा गया। अब मैं एकदम निश्चिंत था कि मेरे पिताजी भी अब बच जाएंगे और जो Tirichh था वो अब उसका वध हो चुका है, उसकी मौत हो चुकी है। अब आगे क्या हुआ, आगे की कहानी मैं आप लोगों को बताती हूँ। सबसे पहले यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट। अब आगे सुनिए क्या हुआ। मेरे पिताजी तो Tirichh को मार दिए थे, जैसे ही काटा था तुरंत उसका पीछा करके और उसको मार डाले थे। मेरे पिताजी की उस रात को झाड़ फूक चलती रही और उसके बाद से अगली सुबह पिताजी को शहर जाना था। रात को तो झाड़ फूक चलती रही, लेकिन अगली सुबह अगले दिन पिताजी को कहाँ जाना था, तो शहर जाना था। अदालत में पेशी थी इसी वजह से, क्योंकि सम्मन भी आया था, यानी कि नोटिस आया था। अदालत में जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है। और शहर जाने के लिए दो किलोमीटर दूर सड़क पर बसें मिलती थी, और वो भी नहीं तो दिन में दो तीन बसें मिलती थी मुश्किल से। तो दो किलोमीटर दूर शहर के लिए बसें मिलते थी और गनीमत थी कि पिताजी जैसे ही सड़क तक पहुँचे, शहर जाने वाला पास के गांव का एक ट्रैक्टर उन्हें मिल गया। शहर जाने वाला पास के गांव का एक ट्रैक्टर उन्हें मिल गया। जैसे ही वो सड़क तक पहुँचे तो वो ट्रैक्टर पर सवार हो गए। ट्रैक्टर जो है ना दो ढाई घंटे में शहर पहुंचा देने वाला था। तो पिताजी उस ट्रैक्टर पर सवार हो गए और जितने भी उस पर सवारी थे सभी जान पहचान के ही थे, मेरे पिताजी के सभी जान पहचान के थे। बात होने लगी, डिस्कशन होने लगी और पिताजी जो है ना वही बात बताना स्टार्ट कर दिए कि उनको कैसे टखने में यानी कि पैर में Tirichh ने काटा, क्या क्या हुआ, ये सारा चीज़ मतलब बात छिड़ गई Tirichh की ही। पिताजी सारा कहानी अपना बताने लगे, सभी लोग सुन रहे थे, ठीक है। अब उसी में, उसी ट्रैक्टर में पंडित राम अवतार भी थे। याद रखिएगा, एक आदमी का नाम रहता है पंडित राम अवतार। तो उस ट्रैक्टर में पंडित राम अवतार भी थे और उन्होंने बताया कि चलिए ठीक है, आपने तो Tirichh को मार दिया, कोई बात नहीं है, लेकिन मुझे Tirichh के बारे में जहाँ तक पता है कि हो ना हो, मतलब Tirichh का जो जहर का असर है ना वो चौबीस घंटे में दिखाता है। जिस दिन आपको, जिस समय, जिस दिन आपको Tirichh काटा रहता है ना, उसके ठीक चौबीस घंटे के बाद यानी कि अगले दिन उसी समय इंसान की मौत हो जाती है। तो ये कौन बताता है? राम अवतार, पंडित राम अवतार बताते हैं कि ठीक चौबीस घंटे के बाद इंसान की मृत्यु हो जाती है Tirichh काटने के बाद, जहाँ तक मुझे पता है। और लोग, जितने भी लोग मतलब बैठे थे उस ट्रैक्टर पर, वो भी बोलने लगे, ए, किसको, मेरे पिताजी को बोलने लगे कि देखिए आप सही किए, Tirichh को मार दिए ये तो ठीक है, लेकिन आपको क्या करना चाहिए था, Tirichh को उसी वक्त जला देना चाहिए था।
क्योंकि रात की ओस और शीत के वजह से कोई कोई ऐसे जानवर होते हैं ना जो जिंदा हो जाते हैं। सांप को अगर मार दो और रात भर उसी तरह छोड़ दो तो रात के जो है ना शीत के वजह से वो जो है ना फिर से ज़िंदा हो जाता है। एक तरह से रात का जो शीत होता है अमृत की तरह कार्य करने लगता है सांप के लिए और फिर से वो सांप ज़िंदा हो जाता है और भाग चला जाता है और फिर बदला लेने के ताक में रहता है। तो आपने Tirichh को तो मार दिया, ठीक है, लेकिन आपको क्या करना चाहिए था? Tirichh को जला देना चाहिए था। हो सकता है कि वो Tirichh रात की शीत की वजह से, ओस की वजह से फिर से वो ज़िंदा हो जाए और फिर भाग चला जाए और आपको फिर अब काटने के तलाश में रहे, बदले की तलाश में रहे। तो आपको जला देना चाहिए था। सभी लोग बोलने लगे जितने भी ट्रैक्टर पर थे। लोगों ने वापस लौटने की भी सलाह दी पिताजी को। मेरे पिताजी को सभी लोग बोलने लगे कि आप यहीं से वापस लौट जाइए और जाइए, अभी भी जहाँ पर आप Tirichh को मारकर छोड़े थे ना जिस जंगल में, उसको जाकर जला दीजिए अगर उसकी लाश मिल जाए तो। अब पिताजी असमंजस में फड़े फंसे हुए थे क्योंकि उनका अदालत में जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। वो सभी लोगों को बताए कि उनके लिए अदालत में जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि यह तीसरा सम्मन था, इस बार वे अदालत में हाजिर नहीं हुए, यानी कि तीसरा नोटिस था। इस बार अगर वे अदालत में हाजिर नहीं हुए तो गैर ज़मानती वारंट निकलने का डर था और जब गैर ज़मानती वारंट निकल जाएगा ना तो मेरे पिताजी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और मेरा घर वगैरह सब कुछ छिन जाएगा। ठीक है, पेशी भी हमारे उस उसी मकान को लेकर थी, यानी कि मकान का ही पेशी था। ठीक है, वकील के वकील को पिछले दो बार की पेशी फीस भी नहीं दी जा सकी थी। हो सकता है कि वकील जो है ना थोड़ा लापरवाही कर दे और जज जो है वो सनक जाए तो फिर सब कुछ उलट पलट हो जाएगा, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो है ना मेरे पिताजी बहुत ही ज़्यादा टेंशन में थे, सोच रहे थे कि अगर अगर मैं यहीं से लौट गया अपने गांव Tirichh को जलाने के लिए तो फिर मेरे लिए गैर ज़मानती वारंट जो है ना वो जारी कर दिया जाएगा, फिर मुझको गिरफ़्तार कर दिया जाएगा और मेरा जो मकान है, घर, वो छिन जाएगा। ठीक है, अब जो है सोच रहे थे कि क्या करे क्या करे, तभी जो राम अवतार थे, पंडित राम अवतार, उन्होंने कहा कि मेरे पास एक विचार आया है, मेरे दिमाग में एक विचार आया है जिसे आपको वापस गांव भी नहीं जाना पड़ेगा और आप अदालत में जाकर हाजिरी भी बना सकते हो।
पंडित राम अवतार जो थे वो एक वैद्य भी थे, ठीक है। पंडित राम अवतार क्या थे? वो एक वैद्य थे और ज्योतिष पंचांग के अलावा उन्हें जड़ी बूटी की भी जानकारी थी, ठीक है। उन्होंने बताया, पंडित राम अवतार ने बताया कि चरक का निचोड़ इस सूत्र में है कि विष ही विष को, विष ही विष का औषधि है, यानी कि विष ही, जहर ही जहर को काटता है। और इसीलिए धतूरे के बीज, धतूरे के बीज यहाँ पर रहेगा, ठीक है, बीज, धतूरे के बीज से काट तैयार हो सकता है। कहीं से अगर धतूरे का बीज मिल गया ना तो फिर हम इस Tirichh के जहर को काटने के लिए कुछ आप बोल सकते हैं औषधि तैयार कर सकते हैं। कहीं से धतूरे के बीज मिल जाता तो ठीक है। तो ये बात होने लगी कि चलो अब धतूरे के बीज कहीं से मिल जाए, धतूरे का बीज, ठीक है। पंडित राम अवतार का कहना था कि विष ही विष की मतलब औषधि होती है, यानी कि जहर ही जहर को काटता है। अब Tirichh को, Tirichh की जहर को काटने के लिए हमें धतूरे के बीज चाहिए, तब मैं उसकी औषधि तैयार करूँगा। अब हुआ ये कि अगले गांव सामतपुर में ट्रैक्टर को रोक दिया गया। अगले गांव, कौन सा गांव का क्या नाम था? सामतपुर। सामतपुर में ट्रैक्टर को रोक दिया गया। एक तेली के खेत से धतूरे के पौधे को खोज निकाला गया। एक तेली के खेत में धतूरे का पौधा मिल गया, खोज निकाला गया और धतूरे के बीजों को पीसकर उसे तांबे के पुराने सिक्के के साथ उबालकर काढ़ा बना दिया गया। और वो जो काढ़ा था बहुत ही ज़्यादा कड़वा था। अब कोई भी काढ़ा कड़वा कड़वा ही रहता है ना, तो वो जो काढ़ा था, अब याद रखिएगा कैसे तैयार किया गया, धतूरे के बीज को पीसकर उसे तांबे के पुराने सिक्के के साथ उबाल कर वो काढ़ा तैयार किया गया था। और वो काढ़ा बहुत ही ज़्यादा कड़वा था। कड़वा पिताजी को ना लगे इसी वजह से उस काढ़े को चाय में मिलाकर जो है ना पिताजी को दिया गया पीने के लिए, और पिताजी उसको पी गए, ठीक है। वैसे तो मुझे Tirichh के बारे में तीसरी बात भी पता थी, और पता है वो बात क्या थी? वो बात जो सांप की बात से मिलती जुलती थी, और वो बात ये थी कि आदमी जब आदमी जब सांप की हत्या कर रहा होता है ना, तब सांप टकटकी बांधकर उस आदमी के चेहरे की एक एक बारीकी को अपनी आंख के भीतरी पर्दे में दर्ज कर रहा होता है। और जब आदमी उस सांप को मारकर चला जाता है तब उस आदमी का चेहरा सांप के भीतरी, आँख के भीतरी पर्दे में कैद हो जाता है, अंकित हो जाता है, ठीक है। और जब आदमी सांप को मारकर चला जाता है तो उस सांप का दूसरा जोड़ा आता है और सांप की आंखों के अंदर झांकता है और उस हत्यारे का जो सांप को मारा रहता है उस आदमी का चेहरा जो है ना पहचान लेता है। और इस तरह सभी सांप जो होते हैं ना, सभी सांप की प्रजातियां उस हत्यारे के दुश्मन बन जाते हैं, उस आदमी के दुश्मन बन जाते हैं। सभी जितने भी सांप रहते हैं उस आदमी का चेहरा पहचान लेते हैं। अब वो लोग बदला लेने के लिए उस आदमी का पीछा करने लगते हैं लोग, उसको डसने के लिए। आप लोग नागिन वगैरह सीरियल देखे भी होंगे, उसमें दिखाता होगा इंतकाम लेने के लिए आती है, ठीक है। तो उसी तरह ये तीसरी बात भी मुझको पता थी। हो सकता है कि पिताजी भी जब मार रहे हों तो तिरिछ मेरे पिताजी का चेहरा जो है ना अपनी आँख के भीतरी पर्दे पर अंकित कर लिया हो, और जब मेरे पिताजी मार कर चले आए तो दूसरा तिरिछ का दूसरा जो जोड़ा है वो आकर उसकी आंख में झांका हो और मेरे पिताजी का चेहरा पहचान लिया हो और बदला लेने के लिए मेरे पिताजी को काटने की कोशिश करे। पिताजी ने ये क्या कर दिया? उनको सोचना चाहिए कि जब वो तिरिछ को मार दिए हैं तो उसी वक्त उनको जला देना चाहिए था ना, मरे हुए क्यों छोड़ दिए पिताजी? काश पिताजी तिरिछ को मार दिए रहते। लेकिन अब हो भी क्या सकता था, पिताजी तो गांव छोड़कर शहर ट्रैक्टर में बैठकर जा रहे थे। मेरे अंदर ये विचार आ रहा था, अब मैं इतना लंबा चौड़ा जो जंगल फैला हुआ है उसमें तिरिछ के लाश को कहाँ ढूंढूंगा, पता नहीं तिरिछ को मारकर पिताजी ने कहाँ रखा है। इतने लंबे चौड़े जंगल में मैं कहाँ उस तिरिछ के लाश को कहाँ ढूंढूंगा जलाने के लिए। पिताजी को तो जब जब वो तिरिछ को मारे ना उसी वक्त उसका आँख कुचल कुचल कर फोड़ देना चाहिए था, आँख उसका कुचल देना चाहिए था ताकि उनके चेहरे को वो पहचाने नहीं, देखे नहीं। लेकिन पिताजी सिर्फ मार कर छोड़ दिए थे। अब मैं इस घने जंगल में, घना जंगल तो नहीं था, लंबा चौड़ा फैला हुआ जंगल था, ठीक है, खाली, तो इस जंगल में उस तिरिछ की लाश को कहाँ ढूंढूं। अब मैं तिरिछ की लाश को ढूंढने के लिए इस घने जंगल में निकला अपने दोस्त थानू के साथ। अब आगे की कहानी मैं आप लोगों को बताती हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक फिर से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब यहीं से जो है ना कहानी धीरे धीरे गंभीर होती चली जाएगी। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब देखिए आगे क्या हुआ। मैं अपने प्रिय मित्र, सबसे अच्छा मेरा मित्र था थानू, उसके साथ एक बोतल में मिट्टी का तेल, दिया सलाई और उसके साथ साथ डंडा लेकर निकल पड़ा। अपने मित्र के साथ मैं गया था, थानू के साथ, और जंगल में हम लोग कुछ समय तक भटकते रहे। तिरिछ की लाश को हम लोग ढूंढते रहे, ढूंढते रहे। बेचारा थानू निराश था। वो बोल रहा था कि इतना बड़ा जंगल है, हम लोग तिरिछ की लाश को ढूंढेंगे कहाँ। लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं इस जंगल को जानता हूँ। फिर मुझे अचानक लगने लगा कि इस जंगल को तो मैं बहुत ही अच्छे तरीके से जानता हूँ। इस जंगल के हर एक एक पेड़ पौधे से मेरा परिचय निकलने लगा। ऐसा लग रहा था कि मैं सभी पेड़ पौधों को जानता हूँ। सभी मतलब देखे दिखाए लगने लगे पेड़ पौधे कि जैसा कि मैं इन सभी पेड़ पौधों को जानता हूँ। पता है क्यों? क्योंकि जब मुझे भयानक सपने आते थे तिरिछ के, और तिरिछ मुझे काटने के लिए दौड़ाता था, तो तिरिछ से डरकर मैं इसी जंगल में भागता था।
और इसी वजह से इस जंगल के सभी पेड़ पौधे से मेरा परिचय बन गया था। इस जंगल के हर एक एक कोने को मैं जान गया था। मैं मतलब उस जंगल को मैं ध्यान से देखा, बिल्कुल वही जंगल था जो मैं अपने सपने में देखा करता था, जिस जंगल में मैं सपने में Tirichh से डर कर भागता था, अपनी जान बचाने के लिए उस जंगल में भागा करता था, वही बिल्कुल सेम टू सेम वही वाला ये जंगल था। मतलब हर एक एक कोना मुझे इस जंगल का पता था, हर एक एक पेड़ पौधे से मेरा परिचय हो गया था। मुझे पता था कि कौन सा पौधा कहाँ पर है, कौन सा पेड़ किस जगह पर है, ये हर एक चीज़ मुझे, मेरा परिचय बन गया था। ठीक है, और यही वजह है कि इस घटना में मेरा सपना जो है ना, मेरा साथ दिया Tirichh की लाश को ढूंढने में। थानू को लग रहा था कि ये तो एकदम बकवास कर रहा है। मैं थानू को बता रहा था, मैंने थानू से बताया कि देखना एक सकरा सा नाला इस जगह से कितनी दूर दक्षिण की तरफ बहता है। मुझे इस जंगल के बारे में हर एक चीज़ पता थी, क्योंकि मैं सपने में इस जंगल में ही Tirichh से बचने के लिए भागता था और दौड़ता था। इसीलिए मैं थानू से अपने, मेरा जो सबसे अच्छा मित्र था, उसे बता रहा था कि देखो एक सकरा सा नाला जो है ना इतनी दूर जो है ना दक्षिण की तरफ बहता है, ठीक है, और नाले के ऊपर जहाँ बड़ी-बड़ी चट्टानें हैं वहाँ कीकर का एक बहुत पुराना पेड़ है जिस पर बड़े शहद के छत्ते हैं, और उस छत्ते को देखकर, शहद के छत्ते को देखकर लगता है कि कई शताब्दी पुराना है वो छत्ता, ठीक है, उन्हें देखकर लगता है कि वे कई शताब्दी पुराने हैं। मैं उस भूरे रंग के चट्टान को जानता था जो बरसात भर नाले के पानी में आधी डूबी रहती थी। यहाँ पर लेखक क्या बोल रहे हैं, यानी कि मैं ही लेखक बनी हूँ ना, तो यहाँ पर बोला जा रहा है, लेखक बोल रहे हैं कि मैं उस भूरे रंग की चट्टान को जानता था जो बरसात भर नाले के पानी में आधी डूबी रहती थी और बारिश के बीतने के बाद जब बाहर निकलती थी वो चट्टान तो उसकी खोहों में, उसकी खोहों में कीचड़ भर जाती थी और अजब अजब वनस्पतियाँ वहाँ से उग जाती थी। चट्टान के ऊपर हरी काई की एक परत सी जम जाती थी। इसी चट्टान के सबसे ऊपर वाली दरार में Tirichh रहता था। ये मैं थानू को बता रहा था, लेकिन थानू मुझ पर यकीन नहीं कर रहा था, मुझ पर हंस रहा था, ये कौन सा तुम बकवास करने लगे, देखो मजाक मत करो, मैं जानता हूँ कि इस जंगल के बारे में तुम, तुम्हें कुछ नहीं पता है, इसका मतलब, और मुझे भी कुछ नहीं पता है, इसका मतलब तुम कुछ भी बोल दोगे, मैं तुम पर विश्वास कैसे कर लूँ। तो मैंने थानू को बताया कि देखो मेरा हर एक एक कहा हुआ बात सच निकलेगा, नाला भी मिलेगा तुम्हें, कीकर का पेड़ भी मिलेगा, तुम आगे चलते जाओ। मैं और थानू आगे चलते गए, चलते गए और देखते ही देखते वो नाला भी मिल गया। जिस तरह मैं बताया थानू को कि नाला मिलेगा इतनी दूर तक दक्षिण की तरफ वो बहता है, वो नाला भी मिला और वो कीकर का पेड़ भी मिल गया। तब थानू को विश्वास होने लगा कि सच में मेरे सपने में तिरिछ जो काटने के लिए दौड़ाता था तो मैं इसी जंगल में दौड़ता था और भागता था तिरिछ से बचने के लिए। तब जाकर थानू को विश्वास हुआ। तो देखते ही देखते नाला भी मिल गया, कीकर का पेड़ भी मिल गया और उस पर शहद के छत्ते भी दिखाई दे रहे थे। और यहाँ तक कि वो जो चट्टान है, जो बार बरसात भर नाले के पानी के आद, नाले के पानी में आधी डूबी रहती थी वो चट्टान, और बारिश के बीत जाने के बाद जब वो बाहर निकलती थी तो खोहों में कीचड़ भर जाती थी और अजब अजब सी वनस्पतियाँ उग जाती थी और उसी चट्टान के सबसे ऊपरी वाले दरार में तिरिछ रहता था। वो चट्टान हमें दिखाई दे दिया। और उसी चट्टान के, देखिए, तिरिछ तिरिछ की लाश चट्टान से जरा हटकर जमीन के घास के ऊपर चित पड़ी हुई थी। और ये बिल्कुल वही तिरिछ था जो मेरे सपने में आया था और मेरे पिताजी को काटा था। उस तिरिछ की लाश जो है ना, मुझे ज़मीन पर चित पड़ी हुई देखकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई। मतलब खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। मेरे भीतर हिंसा, उत्तेजना और खुशी की सनसनी दौड़ने लगी। यस, मिल गया तिरिछ की लाश, आज तो मैं इसको जला कर रहूँगा। ठीक है, फटाफट थानू ने और मैंने सूखे पत्ते और लकड़ियाँ इकट्ठा की, खूब सारा मिट्टी का तेल उसमें डालकर और तिरिछ की लाश जो है ना उसमें डालकर और आग लगा दी। तिरिछ की लाश जलने लगी और उसका जो धुआं है, आप बोल सकते हैं तिरिछ की लाश जब जल रही थी ना तो उसका गंध हवा में धीरे धीरे फैल रहा था और ये देखकर मेरे दिल को बहुत ही ज़्यादा सुकून मिल रहा था। मुझे मन किया कि मैं चिल्लाऊं एकदम खुश होकर कि यस, मैंने तिरिछ को जला दिया, हरा दिया। लेकिन फिर मैं डरा कि शायद ये सपना ना निकल जाए, मैं जग ना जाऊं। मैं देख रहा था कि मेरा जो मित्र है थानू, वो बेचारा खुशी की वजह से रो रहा है। एक और बात, इतने दिनों से मैं जानता था, सपने में मैं तिरिछ से डर कर इस जंगल में भागता रहता था। इतने दिनों से तिरिछ के इस अड्डे को मैं जानता था, लेकिन एक बार भी मैं कोशिश नहीं किया कि दिन में आकर इस तिरिछ को मार गिराऊं। खैर छोड़ो, जो भी हुआ, लेकिन आखिरकार मैं तिरिछ की लाश को आग में जला दिया और मैं बेतहाशा खुश था। अब आगे देखिए हुआ क्या। पंडित राम अवतार ने बताया कि ट्रैक्टर ने पौने दस बजे के लगभग शहर का चुंगी नाका पार किया था। पंडित राम अवतार जो कि एक वैद्य भी थे, उन्होंने बताया कि ट्रैक्टर जो है जिस पर मेरे पिताजी सवार होकर शहर जा रहे थे, तो वो ट्रैक्टर पौने दस बजे, टाइम याद रखना बेहद ज़रूरी है, पौने दस बजे के लगभग शहर का चुंगी नाका पार किया था ट्रैक्टर। ठीक है, वहाँ उन्हें नाके का टोल टैक्स चुकाने के लिए रुकना पड़ा था।
नाके का टोल टैक्स, ठीक है, टोल टैक्स चुकाने के लिए रुकना पड़ता है। तो टोल टैक्स चुकाने के लिए रुकना पड़ा था और फिर वहाँ पर पिताजी ट्रैक्टर से उतरकर पेशाब करने के लिए गए थे और फिर वहाँ से वापस लौटने के बाद उन्होंने बताया कि सिर कुछ घूम सा रहा है। मेरे पिताजी जो है ना टोल टैक्स चुकाने के लिए रुके हुए थे। बस जो ट्रक थी वो कहाँ पर रुकी हुई थी? चुंगी नाका पार कर दिया था और वहाँ उन्हें नाके का टोल टैक्स चुकाने के लिए रुकना पड़ा था और वहाँ पर पिताजी जो है ना ट्रैक्टर से उतरकर वो पेशाब करने के लिए गए थे और जैसे ही वो वापस लौटे उन्होंने बताया कि उनका सिर जो है ना कुछ घूम सा रहा है। अब कहानी धीरे धीरे गंभीर होती चली जा रही है, गौर से सुनिएगा। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती जाती है ना वैसे वैसे गंभीरता बढ़ते जाता है, ठीक है ना, मतलब वो बेचैनी बढ़ते जाती है कि अब आगे क्या हुआ होगा, क्या हुआ होगा। तो आगे क्या हुआ, लास्ट में क्या होता है मैं आप लोग को बताऊंगी। बस आप लोग स्किप नहीं कीजिए वीडियो को, पूरा कहानी आप लोग अंत तक एकदम स्टेप वाइज आप लोग सुनते रहिए। आखिर क्या हुआ लास्ट में, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कर देने वाली ये कहानी है। अगर आप लोग का दिल साफ होगा ना तो शायद आप लोग रो भी दें। चलिए आगे देखिए, मेरे पिताजी ने बताया कि थोड़ा सा उनका सिर घूम भी रहा है, ठीक है, कुछ उनका सिर घूम रहा था। और उस वक्त जब उनका सिर, मतलब उन्होंने बताया कि मेरा सिर कुछ घूम सा रहा है, उस वक्त मेरे पिताजी को धतूरा का काढ़ा पिए हुए डेढ़ घंटे हो चुके थे। कितने घंटे हो चुके थे धतूरे का काढ़ा पिए हुए? तो डेढ़ घंटे हो चुके थे। अब देखिए, ट्रैक्टर ने पिताजी को शहर दस बजकर पाँच सात मिनट पर छोड़ दिया था। ट्रैक्टर जो है पिताजी को शहर में कितने बजे ले जाकर पहुंचा दिया था? दस बजकर वही पाँच सात मिनट पर पहुंचा दिया। अब आगे की कहानी क्या है, फिर मैं बोर्ड मिटाती हूँ और आगे की कहानी मैं लिखती हूँ और आगे बताती हूँ। तो देखिए, आप लोग को वीडियो को स्किप नहीं करना है, अंत तक आप लोग को स्टेप वाइज पूरी कहानी को सुनना है। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इमोशनल कर देने वाली कहानी है। कोई फिल्म होता है ना लास्ट में ले जाकर इमोशनल कर देता है, बिल्कुल उसी तरह है ये। तो सबसे पहले आप लोग फटाफट यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट। अब आगे सुनिए, देखिए, ट्रैक्टर में ही बैठे पलड़ा गांव के मास्टर नंदलाल का कहना था कि जब शहर में मिनरवा टॉकीज के पास वाले चौराहे पर पिताजी को ट्रैक्टर से उतारा गया तो उन्होंने शिकायत की थी कि उनका गला कुछ सूख सा रहा है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर पिताजी को शहर में उतारा गया, कौन सी जगह पर, जगह का नाम याद रखिएगा, मिनरवा टॉकीज के पास वाले चौराहे पर। तो उसी ट्रैक्टर में ही पलड़ा गांव के एक मास्टर जिनका नाम था नंदलाल, नंदलाल बैठे हुए थे। उन्हीं का कहना था कि जब शहर में मिनरवा टॉकीज के पास वाले चौराहे पर पिताजी को उतारा गया ना, तो पिताजी ने शिकायत की थी कि उनका गला कुछ सूख सा रहा है।
मेरे पिताजी काफ़ी परेशान थे क्योंकि उन्हें अदालत जाने का रास्ता पता नहीं था। लोगों से पूछ पूछ कर जाने में उन्हें तकलीफ़ भी होती थी। और यहाँ तक कि मेरे पिताजी के साथ एक दिक्कत भी था कि वो अपने गांव और जंगल की पगडंडियाँ यानी कि रास्ते याद रखते थे। मेरे पिताजी को जंगल और गांव के रास्ते याद रहते थे, लेकिन अगर बात आती थी शहर की तो शहर के रास्ते वो भूल जाया करते थे। शहर का रास्ता याद ही नहीं रहता था उनको, क्योंकि शहर के जो रास्ते होते हैं ना सभी एक ही जैसे दिखाई देते हैं, इसी वजह से। और मेरे पिताजी शहर बहुत कम जाया करते थे, बहुत ज़रूरी होता था ना जाना शहर में, तब वो जाते थे, टालते रहते टालते रहते थे। जब उनको लगता कि हाँ शहर जाना एकदम ज़रूरी है तभी जाया करते थे। कभी-कभी तो ऐसा होता था कि पिताजी शहर जाने के लिए सारा सामान पैक वगैरह कर लेते और बस अड्डे तक पहुंच जाते थे। जब हम लोगों को लगता था कि पिताजी अब शहर चले गए होंगे तो वापस वो घर लौट आते थे अपने पूरे सामान के साथ। हम लोग को आश्चर्यचकित कर देते थे। बहाना ये था कि बस छूट गई। बस छूटती नहीं थी, पिताजी जानबूझकर छोड़ते थे। बस अड्डे तक पहुंचकर वहाँ पर इंतज़ार करते बस का, बस आती और जाने लगती, वो देखते कि हाँ बस जा रही है, फिर भी वो बस पर चढ़ते नहीं थे। वो आराम से या तो पान खाने चले जाते हैं या फिर मतलब पान खाने चले जाते थे या फिर पेशाब करने चले जाते थे। और जब देखते थे कि बस बहुत ही रफ्तार पकड़ ली, जाने लगी एकदम रफ्तार से, तब वो बस के पीछे पीछे दौड़ते थे, ठीक है। और जब बस निकल जाती, छूट जाती, तब वो धीरे धीरे अपना कदम रोक देते थे और उस वक्त उन्हें अफसोस और दुख प्रकट होता था। ऐसा करने से उन्हें सच में रियल की फीलिंग आती थी ना। बस छोड़ना हो तो थोड़ा देर के लिए बस जा रही है तो देखो कि हाँ जा रही है, और उसके बाद से थोड़ा देर रुक जाओ, और जब बस रफ्तार पकड़ लेना और तब दौड़ो, और जब बस चली जाए, छूट जाए, उसके बाद से दुख का अनुभव होता है रियल का। तो उसी तरह पिताजी भी करते थे, बस चली जाती थी तब दौड़ने लगते थे। इस तरह उन्हें रियल का अनुभव होता था कि हाँ, गुस्सा भी एकदम रियल आता था कि बस छूट गई, और अफसोस भी होता था। और वापस घर आकर हम सभी लोगों को आश्चर्यचकित कर देते थे, क्योंकि हम लोगों को लगता था कि इस वक्त तक तो पिताजी चले गए होंगे शहर, लेकिन हम लोगों को वापस आकर पिताजी आश्चर्यचकित कर देते थे। तो ऐसा होता था, ऐसा करते थे कभी-कभी पिताजी की। लेकिन उस वक्त जो है ना, जब पिताजी शहर में उतरे थे तो उनकी शिकायत हुई थी कि गला कुछ सूख सा रहा है और वो काफ़ी परेशान भी थे। ट्रैक्टर से मिनर्वा टॉकीज के पास वाले चौराहे पर सिंध वॉच कंपनी के ठीक सामने लगभग दस बजकर सात मिनट पर उतरने के बाद से लेकर शाम के छः बजे तक पिताजी के साथ क्या हुआ ये धुंधला सा ही अनुमान लगाया जा सकता है और लोगों से पूछताछ और बात के ज़रिए ही पता लगाया जा सकता है, क्योंकि जब इंसान की मौत हो जाती है ना, वो भी नहीं तो आकस्मिक और अस्वाभाविक ढंग से, तो पता चल ही जाता है, लोग बता ही देते हैं। और इससे आप सभी लोगों को मालूम क्या चला कि यहाँ पर पिताजी की, लेखक के पिताजी की मृत्यु हो जाती है। जी हाँ, लेखक के पिताजी की मौत हो जाती है शाम छः बजे तक। उस दिन बुधवार 17 मई उन्नीस सौ बहत्तर को सुबह दस बज के दस मिनट से लेकर शाम छः बजे तक लगभग पौने आठ घंटे, पौने आठ घंटे में पिताजी कहाँ कहाँ गए, कहाँ कहाँ उन्होंने क्या क्या किया, उनके साथ क्या क्या हुआ, ये सिर्फ हम लोग अनुमान ही लगा सकते हैं। जहाँ जहाँ गए वहाँ के लोगों से हमें पता चला, पूछताछ के ज़रिए और बातचीत के ज़रिए। अब वही बात जो है, वही घटना आगे बताया गया है। अब देखिए लेखक यानी कि मेरे पिताजी के साथ आगे क्या क्या हुआ। बहुत ही ज़्यादा अब यहीं से इमोशनल स्टोरी स्टार्ट होती है। पिताजी कहाँ कहाँ गए, क्या क्या हुआ, ये अनुमान लगाया गया है, ठीक है, और लोगों के पूछताछ के, लोगों से पूछताछ के ज़रिए जो है ना पता चला है। तो देखिए, शहर पहुँचने तक पिताजी को काढ़ा पिए हुए दो घंटे हो चुके थे। और जैसा कि नंदलाल, पड़ला गांव के मास्टर नंद, नंदलाल का कहना था कि वो मिनरवा टॉकीज के पास वाले चौराहे पर जब पिताजी उतरे थे तो उन्होंने शिकायत क्या की थी कि उनका गला सूख रहा है। और उसके पहले जब टोल टैक्स देने के लिए ट्रैक्टर रुका था तो वहाँ पर पिताजी जब गए थे पेशाब करने के लिए और वापस लौटे थे तो वहाँ पर भी पिताजी ने शिकायत की थी कि उनका सिर कुछ घूम सा रहा है। और उसके बाद से उतरने के बाद, शहर में उतरने के बाद उन्होंने क्या शिकायत की कि उनका गला कुछ सूख सा रहा है। यानी कि उस वक्त पिताजी को काढ़ा पिए हुए दो घंटे हो चुके थे। और जहाँ तक मेरा अनुमान है पिताजी को बहुत तेज़ प्यास लगा होगा क्योंकि उनका गला सूख रहा था, बहुत तेज़ प्यास लगा होगा और इसीलिए वो पानी की तलाश में गए होंगे, पानी पीने के लिए इधर उधर गए होंगे, किसी होटल या फिर ढाबे पर रुके होंगे पानी पीने के लिए। मतलब जहाँ तक मेरा अनुमान है कि वो किसी होटल के पास जाकर खड़े होंगे पानी पीने के लिए, एक दो मिनट वो वहाँ पर रुके होंगे, लेकिन उस होटल वाले से वो पानी नहीं मांगे होंगे। पता है क्यों? क्योंकि मेरे पिताजी बताए थे, जहाँ तक मैं जानता हूँ मेरे पिताजी उस होटल वाले से पानी नहीं मांगे होंगे पीने के लिए, इसलिए क्योंकि मेरे पिताजी मुझको बताए थे, बहुत साल पहले की बात है कि पिताजी जब किसी एक होटल में गए थे तो वहाँ पर उस होटल वाले से पानी मांगे थे ना, तो उस होटल वाले ने मेरे पिताजी को बहुत ज़्यादा गालियाँ दिया था और इसी वजह से पिताजी बहुत ज़्यादा संवेदनशील थे, उनको वो बात याद थी और उनको ऐसा लग रहा था कि अगर मैं इस वाले मतलब इस होटल वालों से अगर पानी मांगा तो ये लोग भी मुझे गालियाँ दे देगा। इसी वजह से उस होटल के पास वो खड़े तो होंगे लेकिन पानी नहीं मांगे होंगे, प्यास को रोकते हुए वो आगे बढ़ गए होंगे। दस पंद्रह यानी कि सवा दस बजे से ग्यारह बजे के बीच मेरे पिताजी कहाँ कहाँ गए इसकी जानकारी कहीं नहीं मिलती है। लोगों ने भी उन्हें सड़क पर नहीं देखा और जहाँ तक मेरा अनुमान है 10:15 से लेकर 11 बजे के बीच टोटल 45 मिनट में मेरा अनुमान है कि पिताजी कुछ लोगों से अदालत जाने का रास्ता पूछे होंगे। रास्ते में घूम घूम कर लोगों से अदालत जाने का रास्ता पूछे होंगे ताकि वो अपने वकील एन एस अग्रवाल, वकील का भी नाम याद रखिएगा, ताकि वो अपने वकील एन एस अग्रवाल से पानी मांगकर पी सके। तो पिताजी कुछ लोगों से अदालत जाने का रास्ता ज़रूर पूछे होंगे, लेकिन लोग जो है ना या तो चुपचाप चुप्पी साध कर चले गए होंगे, आगे बढ़ गए होंगे, या फिर कुछ लोग बताए भी होंगे ना तो जल्दबाजी में अदालत जाने का रास्ता बता दिए होंगे, तो पिताजी को कुछ समझ में नहीं आया होगा। और आप लोग जानते ही हैं शहर के लोग ऐसे ही होते हैं, अपने काम से भाई अपना काम रखो, मैं अपना काम कर रहा हूँ, तुम अपना काम करो, तुम अपना काम करो, काम से काम रखो। शहर के लोग इसी तरह रहते हैं और जल्दबाजी में सभी लोग अपने अपने मतलब पैसा कमाने के रेस में रहते हैं। तो पिताजी, जहाँ तक मुझे यकीन है कि पिताजी अदालत जाने का रास्ता पूछे होंगे लोगों से, या तो लोग चुपचाप आगे बढ़ गए होंगे और कुछ लोग जल्दबाजी में बताए भी होंगे तो पिताजी को समझ में नहीं आया होगा और पिताजी अपमानित, निराश और दुखी होकर रह गए होंगे। पिताजी पर जहाँ तक मुझे लगता है काढ़ा का असर, धतूरे के काढ़ा का असर बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया होगा, क्योंकि मई की धूप थी, मई का महीना था, ठीक है, मई की धूप और उनका प्यास जो है ना काढ़े के असर को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया होगा। और जहाँ तक मुझे लगता है कि पिताजी को मतलब पिताजी को चलते चलते उनके पैर लड़खड़ा भी रहे होंगे और यहाँ तक कि उनको चक्कर भी आ रहा होगा। अब देखिए आगे क्या हुआ। पिताजी 11 बजे शहर में देशबंधु मार्ग पर स्थित एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की इमारत में घुसे थे। क्यों घुसे थे, किस लिए घुसे थे, क्या काम था, ये तो नहीं पता, लेकिन वैसे हमारे गांव का एक व्यक्ति है जिसका नाम है रमेश दत्त, याद रखिएगा रमेश दत्त शहर में ही भूमि विकास सहकारी बैंक में क्लर्क हैं। हमारे गांव का ही एक व्यक्ति है रमेश दत्त, वो भी शहर में ही भूमि विकास सहकारी बैंक में क्लर्क है। तो जहाँ तक मुझे लगता है और यकीन भी है कि पिताजी को ऐसा लगा होगा कि ये वही बैंक है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बिल्डिंग को देखकर उन्हें लगा होगा, सिर्फ बैंक वो पढ़े होंगे और उन्हें लगा होगा कि ये वही बैंक है जिसमें रमेश दत्त काम करता है, यानी कि उनको लगा होगा कि वो भूमि विकास सहकारी बैंक है और इसीलिए उस इमारत में वो एंटर किए, घुसे, ताकि वो रमेश दत्त से मिल सके और उन रमेश दत्त से पानी मांगकर वो पी सके और रमेश दत्त को ये भी बताए कि मेरा सर घूम सा रहा है और अदालत जाने का रास्ता भी पूछ सके रमेश दत्त से। और इसी वजह से यही बात सोचकर पिताजी एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बिल्डिंग में घुसे होंगे। ठीक है, अब आगे क्या हुआ एसबीआई के कैशियर ने बताया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो कैशियर था जिसका नाम था अग्निहोत्री, उससे पूछा गया तो उसके अनुसार यानी कि उसने बताया कि वह उस समय कैश रजिस्ट्री चेक कर रहा था। क्या कर रहा था? तो कैश रजिस्ट्री चेक कर रहा था और उसके मेज़ पर अट्ठाईस हज़ार रुपये की गड्डी रखी हुई थी। ठीक है, और उस वक्त ग्यारह से दो तीन मिनट ऊपर ही हुए होंगे, यानी कि ग्यारह बजकर दो तीन मिनट से ज़्यादा हो रहा होगा। और तभी पिताजी जो है ना वो आए अचानक और उनके चेहरे पर धूल लगी हुई थी, बहुत ज़्यादा धूल, और उनका चेहरा डरावना हो गया था और अचानक आकर कुछ ज़ोर से बोलने लगे और इसीलिए मैं अचानक उनको देखकर डर गया। वैसे मैं पहले देखा रहता, मतलब एक आध मिनट पहले देखा रहता, उनको आते हुए दरवाजे से आते हुए देखा रहता ना तो नहीं डरता, लेकिन वो अचानक आए। और वैसे भी कोई भी व्यक्ति इस तरह कैशियर के पास नहीं आ नहीं पहुंच पाता है, लेकिन मैं तुम्हारे पिताजी जो थे, कौन बता रहा है, ये कैशियर बता रहा है, अग्निहोत्री बता रहा था कि तुम्हारे पिताजी जो थे ना वो अचानक ही मेरे टेबल पर आ गए, मेरे मेज़ के पास आ गए। ऐसे कोई भी व्यक्ति कैशियर तक नहीं पहुंच पाता है, लेकिन वो अचानक आ गए। मैं इतना बिजी था ना कैश रजिस्ट्री चेक करने में कि उनके तरफ ध्यान ही नहीं दिया। अगर एक आध मिनट पहले उनको देख देखा रहता उधर से आते हुए तब तो शायद मैं नहीं डरता, लेकिन मैं क्या था, कैश रजिस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा ध्यान लगाकर उसको चेक कर रहा था और इसीलिए पिताजी अचानक आए, उनका चेहरा डरावना भी लग रहा था और उसके बाद से ज़ोर ज़ोर से कुछ बोलने लगे और इसीलिए मैं बहुत ही ज़्यादा डर गया और डर कर चिल्लाने लगा और यहाँ तक कि बेल भी बजा दी, सेक्रेटरी को भी बुलाने लगा मैं। ठीक है, चिल्लाने लगा और बेल बजाकर सेक्रेटरी को बुलाने लगा। अब सभी लोग जो है ना परेशान हो गए कि कौन आ गया भाई, इतना कैशियर क्यों चिल्लाने लगा। अब आगे की कहानी मैं आप लोगों को बताती हूँ, देखिए सब्र रखिए, आगे की बहुत अच्छी कहानी है, बहुत ही इमोशनल कर देने वाली कहानी है। अब यहाँ तक फिर से ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर मैं आगे की कहानी लिखती हूँ बोर्ड पर। और हाँ, उसके साथ साथ अगर आप लोग को धुंधला दिखाई दे रहा है तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए, चार सौ अस्सी पिक्सल या फिर सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो स्लो कर सकते हैं, अगर आप लोग को लग रहा है स्लो बोल रही हूँ तो फास्ट कर सकते हैं। ये सभी फीचर्स जो है ना यूट्यूब ने दिया है। वीडियो के कोने में थ्री डॉट आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करेंगे, स्पीड बढ़ाने घटाने का भी ऑप्शन आता है, क्वालिटी बढ़ाने घटाने का भी ऑप्शन आता है। तो सेवन ट्वेंटी या फिर फोर एटी पिक्सल में करके देखेंगे तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा, आप लोग जूम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट।
अब जब कैशियर डर कर जोर से चिल्लाया और बेल बजाया ना, तो हुआ ये कि बैंक के चपरासियों, दो चौकीदारों और दूसरे कर्मचारियों के अनुसार वे सब चौंक गए और उस तरफ दौड़े। देखिए हुआ ये कि वहाँ पर जितने भी बैंक के चपरासी थे और चौकीदार भी थे, जितने भी कर्मचारी थे, वो सभी बता रहे थे कि हम लोग जब अचानक कैशियर चिल्लाया ना और बेल बजाया तो हम सभी लोग चौंक गए, जितने भी लोग थे, और उधर सभी लोग दौड़ पड़े कि आखिर हुआ क्या है, इतना जोर से कैशियर क्यों चिल्ला रहा है। ठीक है, तब तक एक नेपाली चौकीदार था जिसका नाम था थापा। तो एक नेपाली चौकीदार थापा ने पिताजी को दबोच लिया तुरंत और मारता हुआ कॉमन रूम की तरफ ले जा रहा था। नेपाली चौकीदार जिसका नाम था थापा, वो पिताजी को दबोच लिया और मारता पीटता हुआ कॉमन रूम की तरफ ले जा रहा था। एक चपरासी रामकिशोर, एक चपरासी का नाम था रामकिशोर, जो कि 45 साल का था, उसने कहा कि उसने समझा कोई शराबी दफ्तर में घुस आया है या पागल। चूँकि उसका ड्यूटी बैंक के मुख्य दरवाजे पर थी, इसलिए ब्रांच मैनेजर ने उसे चार्जशीट कर सकता था, ब्रांच मैनेजर उसे चार्जशीट कर सकता था। देखिए हुआ ये कि एक चपरासी था रामकिशोर, जो कि 45 साल का था, उसने बताया कि जब मैं उस वक्त पिताजी को देखा तो लग रहा था कि वो कोई शराबी है, मतलब शराबी कोई दफ्तर में घुस आया है, नहीं तो वो कोई पागल है। क्योंकि मैं वहाँ का, मेरा जो है, चूँकि उसकी ड्यूटी बैंक के मुख्य दरवाजे पर थी, रामकिशोर की ड्यूटी कहाँ पर थी? बैंक के मेन गेट पर, ठीक है, इसलिए ब्रांच मैनेजर उसे चार्जशीट भी कर सकता था। लेकिन पिताजी को जब मारा जा रहा था ना, तो वो अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिए थे। जब पिताजी को मारा पीटा जा रहा था तब वो इंग्लिश बोलना शुरू कर दिए और इसी वजह से बैंक के जितने भी चपरासी थे ना, उनका शक बढ़ गया कि सच में ये पागल हो गया है, सच में ये पागल इंसान है। ठीक है, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर मेहता ने कह दिया कि इसकी अच्छे से तलाशी लिए बिना बाहर मत जाने देना। जब पिताजी इंग्लिश बोलना शुरू कर दिए तो शक बढ़ गया, सभी लोगों को लगने लगा कि सच में ये पागल है। और असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर मेहता, जिसका नाम क्या था, मेहता, मेहता ने कह दिया कि इसकी अच्छे से तलाशी लेना, तलाशी लेने के बाद ही इसे बाहर भेजना। ठीक है, रामकिशोर जी का कहना था, जो कि ये भी क्या थे, चपरासी ही थे। रामकिशोर जी का कहना था कि मेरे पिताजी का चेहरा बहुत ही डरावना दिख रहा था, चेहरे पर धूल लगी हुई थी बहुत ज़्यादा और उल्टी की भी बास आ रही थी। ठीक है, बैंक के चपरासियों ने पिताजी को ज़्यादा मारने पीटने की बात से इनकार किया था। बैंक के जितने भी चपरासी थे वो बता रहे थे कि मैंने आपके पिताजी को ज़्यादा मारा पीटा नहीं, मतलब मारने पीटने से इनकार कर दिया, लेकिन बैंक के बाहर दरवाजे के ठीक पास में, दरवाजे के ठीक पास पान की दुकान में बैठा बुन्नू का कहना था कि पिताजी जब साढ़े ग्यारह बजे बैंक से बाहर निकले तो कपड़े फटे हुए थे।
बैंक के बाहर दरवाजे के ठीक पास में एक पान का दुकान था और उस पान के दुकान में बैठा बुन्नू नाम का लड़का, उसने कहा कि पिताजी जब साढ़े ग्यारह बजे बाहर निकले बैंक से तो उनका कपड़ा फटा हुआ था, निचला उनका जो होंठ था वो कट गया था और उसमें से खून निकल रहा था। आंखों के नीचे सूजन और कत्थई चकते हो गए थे जो आगे चलकर बैंगनी या फिर नीले पड़ जाते हैं, उस तरह के आंखों के नीचे चकते पड़ गए थे। मतलब बहुत ही ज़्यादा बेरहम, बेरहमी से मारा गया था मेरे पिताजी को उस बैंक के चपरासियों ने। और वो जो थापा नाम का चौकीदार था, नेपाली चौकीदार, बहुत ही ज़्यादा पीटा था। जबकि बैंक वाले बोल रहे थे कि हम लोगों ने ज़्यादा मारने पीटने से इनकार कर दिया, लेकिन वो जो बैंक के बाहर दरवाजे के ठीक पास में पान की दुकान में बैठा बुन्नू नाम का लड़का था, वो सच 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 बताया। उसने बताया कि साढ़े ग्यारह बजे जब पिताजी बाहर निकले तो उनका कपड़ा फटा हुआ था, निचला निचला जो होठ था कट गया था जिसमें से खून निकल रहा था और आँख के नीचे सूजन और कत्थई चकते भी बन गए थे, ठीक है। और उसके बाद से पिताजी साढ़े ग्यारह से लेकर एक बजे तक कहाँ कहाँ गए इसकी कहीं पर भी जानकारी नहीं मिलती है। लेकिन हाँ, वो जो बुन्नू नाम का लड़का था जो कि पान की दुकान में बैठा हुआ था बैंक के बाहर, उसका कहना था कि जब पिताजी साढ़े ग्यारह बजे बाहर निकले ना तो वो कुछ मुंह में बड़बड़ा रहे थे, कुछ बोल रहे थे। हो सकता है कि बैंक के कर्मचारियों से डरकर वो साफ-साफ नहीं बोल रहे हों, साफ-साफ बोलने से कतरा रहे हों। जब पिताजी साढ़े ग्यारह बजे बैंक से बाहर निकले ना तो शायद, शायद मैं बुन्नू शायद मैं बात कर रहा था कि शायद पिताजी ये कह रहे थे कि उनका जितना भी कागजात था और जितने भी पैसे थे बैंक के कर्मचारियों ने छीन लिया है, शायद ये पिताजी बोल रहे थे, ठीक है। मतलब बुन्नू अपने बात पर एकदम अटल नहीं था, वो बोल रहा था कि शायद पिताजी ऐसे बोल रहे थे, उनके मुंह से जो आवाज़ निकल रहा था एकदम साफ-साफ नहीं निकल रहा था, हो सकता है कि कुछ और बात बोल रहे हों, हमको ये सुनाई दिया, ठीक है। क्योंकि पिताजी का होंठ पूरी तरीके से फट गया था, खून निकल रहा था और उसके बाद से उनका सर ठीक सा मतलब अच्छा नहीं लग रहा था, मतलब ऐसा लग रहा था कि थोड़ा पागल जैसा हरकत कर रहे थे, उनका जो दिमाग था ना वो कुछ ठीक से काम नहीं कर रहा था। और मेरा अंदाज़ा है कि उस वक्त पिताजी के ऊपर काढ़े का असर बहुत ही तेज़ी से बढ़ गया था, धतूरे का काढ़ा जो पिए थे उसका असर बहुत तेज़ी से बढ़ गया होगा, इसी वजह से पिताजी के साथ ऐसा हो रहा था, उनका दिमाग ठीक से काम नहीं कर रहा था। लेकिन पंडित राम अवतार जी ने बताया कि नहीं, ये धतूरे के काढ़े का असर नहीं था। धतूरे का, धतूरा जो है ना, होली के दिनों में लोग तो भांग में भी डालकर पीते हैं, लेकिन लोगों के साथ ऐसा तो कभी नहीं देखा गया कि वो पागल हो गए हों।
पंडित राम अवतार जी ने बताया कि हो सकता है कि Tirichh के जहर का असर उनके शरीर में चढ़ रहा हो और धीरे धीरे जो है ना शरीर का जो शरीर में Tirichh के जहर का असर फैलने के साथ साथ दिमाग पर चढ़ गया हो, या फिर ये भी हो सकता है कि बैंक के जितने भी चपरासी थे वो पिताजी को जब अंदर ले जाकर बहुत ही ज़्यादा पिटाई किए थे, बहुत ही ज़्यादा मारे थे, तो उस वक्त सिर के पिछले वाले हिस्से पर बहुत तेज़ चोट लग गई हो, जिसके वजह से उनका दिमाग ठीक से काम नहीं कर रहा हो, ये भी हो सकता है। लेकिन मुझे लगता है कि उस वक्त पिताजी को थोड़ा बहुत तो होश था और उस वक्त मेरे पिताजी सोच रहे थे कि मैं किसी भी तरह इस शहर से बाहर निकल जाऊं, अपने घर अपने गांव वापस लौट जाऊं, क्योंकि उनके पास कुछ भी था ही नहीं, सब कुछ छिन गया था, उनका सारा कागजात, पैसे वैसे सब कुछ छीन लिए गए थे। यहाँ तक कि पिताजी ये भी सोचे होंगे कि वापस वो बैंक में जाकर अपने कागजात और पैसे मांग ले, फिर उन्होंने हिम्मत नहीं की होगी, वो काफ़ी डर गए थे। जीवन में पहली बार मेरे पिताजी को इतनी बेरहमी से मारा गया था, जीवन में पहली बार पिताजी के साथ ऐसी घटना हुई थी। बहुत ही दर्दनाक तरीके से मेरे पिताजी को पीटा गया था और इसी वजह से पिताजी ठीक से सोच पाने में सक्षम नहीं थे। एक तो उनका शरीर काफ़ी दुबला था और बचपन से ही उन्हें अपेंडिसाइटिस की शिकायत थी और उस वक्त काढ़े का असर और भी ज़्यादा बढ़ गया होगा। तो ये सभी चीज़ें मिलाकर, काढ़े का असर, उनके शरीर के अंदर की बीमारियां, प्लस उनको पीट भी दिया गया था बहुत ज़्यादा, तो ये सब कुछ मिलाकर उनके दिमाग को बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट किया था, प्रभावित किया था और इसीलिए वो चीज़ों को ठीक से समझ नहीं पा रहे थे। अब उनका दिमाग स्थिर नहीं था, एक चीज़ को वो सोच नहीं पा रहे थे, एक चीज़ के बारे में उनका दिमाग चारों तरफ छिटा गया था। मतलब कभी किसी चीज़ का ख्याल आता, कभी कुछ विचार आता, कभी कुछ विचार आता। वो किसी एक चीज़ के बारे में कुछ समय तक सोच नहीं पा रहे थे, एक चीज़ पर उनका ध्यान केंद्रित नहीं हो पा रहा था। उनका जो मतलब दिमाग का जो फोकसिंग पावर था ना, वो ख़त्म हो गया था। एक विषय के बारे में, एक चीज़ के बारे में वो कुछ देर तक मतलब अपने दिमाग को स्थिर नहीं रख पा रहे थे। उनका दिमाग छिटाया जैसा हो गया था, कुछ कुछ ख्याल आ रहा था। लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी पिताजी के अंदर एक बात तो तय थी। पिताजी ये तो अपने दिमाग में फिट कर लिए थे कि मुझे किसी भी हाल में अपने गांव लौट जाना है, वापस लौट जाना है। ये तो बार-बार उनके माइंड में, भले ही उनका दिमाग ठीक से काम नहीं कर रहा था, वो एक चीज़ को स्थिर सोच नहीं पा रहे थे, लेकिन उनके दिमाग में एक बात तो बार-बार आ रही थी कि वापस किसी तरह मैं अपने गांव लौट जाता। ये बार-बार उनके माइंड में, उनके दिमाग में बात आ रही होगी कि मैं वापस अपने गांव लौट जाता, अपने घर वापस लौट जाता। अब आगे क्या हुआ, फिर से मैं बोर्ड मिटाती हूँ और लिखती हूँ। ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट।
अब आगे सुनिए। आगे हुआ ये कि पिताजी लगभग एक बजकर पंद्रह मिनट पर, यानी कि सवा एक बजे शहर के पुलिस थाना पहुँचे थे। और आश्चर्य की बात यह है कि पुलिस थाना से एक किलोमीटर की दूरी पर ही अदालत था। पिताजी अदालत पहुँच सकते थे, लेकिन ये समझ में नहीं आता कि अदालत पहुँचने की बात पिताजी के दिमाग में बच भी गई होगी कि नहीं। अदालत पहुँचने की बात जो है ना पिताजी के दिमाग में रहा भी होगा कि नहीं, ये नहीं पता, क्योंकि उनके कागजात तो उनके पास नहीं थे ना। तो इसीलिए मुझे लगता है कि पिताजी को उस वक्त अदालत जाने का जो ख्याल है वो नहीं बचा होगा। सब कुछ मतलब उनके उनके दिमाग में सब कुछ जितना भी वो सोचे थे ना, सब कुछ अलग अलग ख्यालात आ रहे थे, तो सब कुछ उतर गया होगा। मतलब उन, वो एक जगह तो स्थिर सोच नहीं पा रहे थे, तो सारे ख्याल उतर गए होंगे। यहाँ तक कि वो पता नहीं पानी पिए भी होंगे कि नहीं। मुझे नहीं लगता कि वो अभी तक पानी पिए भी थे। जब से दस बजकर दस मिनट पर शहर में उतरे थे, उसके मतलब उसके बाद उनको जो प्यास लगी थी, उस वक्त से लेकर अभी तक पिताजी पानी पिए थे या नहीं, ये नहीं पता। और मुझे लगता है कि वो अभी तक मतलब पानी नहीं पिए थे और पानी पीने का भी ख्याल जो है ना उनके दिमाग से उतर गया था। अदालत जाने का भी ख्याल उनके दिमाग से उतर गया था। अब देखिए, पिताजी जब सवा एक बजे पुलिस थाना पहुँचे तो वो जो पुलिस थाना था शहर के बाहरी छोर पर सर्किट हाउस के पास बने विजय स्तंभ के पास था। ठीक है, याद रखिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ देता है, पुलिस थाना कहाँ पर स्थित था? तो शहर के बाहरी छोर पर सर्किट हाउस के पास बने विजय स्तंभ के पास था पुलिस थाना। ठीक है, थाने के जो एस एच ओ थे ना, उनका नाम था राघवेंद्र प्रताप सिंह। राघवेंद्र प्रताप सिंह का कहना था कि उस वक्त एक बजकर पंद्रह मिनट हो रहा था, यानी कि सवा एक बज रहा था। वो घर से टिफ़िन लाए थे और लंच करने की तैयारी में लगे हुए थे। लंच में मतलब उनके टिफ़िन में क्या था, तो पराठे थे और पराठे के साथ साथ करेला रखा हुआ था। पराठे को देखकर खुशी हुई उनको, लेकिन करेले के सब्जी को देखकर बहुत ज़्यादा वो दुख हुए, मतलब बहुत ज़्यादा दुखी हुए भाई। पराठे के साथ करेला कौन खाता है? और राघवेंद्र प्रताप सिंह को करेले बिल्कुल भी नापसंद थे, मतलब इनको पसंद नहीं था बिल्कुल भी, मतलब घृणा करते थे करेले के सब्जी से। तभी जो है ना पिताजी आए थे। जब पिताजी पुलिस स्टेशन में आए थे, पुलिस थाने में आए थे, तो उनके शरीर पर कमीज़ नहीं थी, कपड़ा जो था ना वो नहीं था, और पैंट जो थी वो भी फटी हुई थी। लगता था वे कहीं से गिरे होंगे या फिर वाहन ने टक्कर मारी होगी, गाड़ी ने धक्का मार दिया होगा, या तो उनका एक्सीडेंट हुआ होगा, नहीं तो वो कहीं पर गिर गए होंगे। उनके शरीर पर कपड़ा नहीं था, सिर्फ पैंट था, तो पैंट फटी हुई थी, वो भी नहीं तो।
और उस वक्त थाने में एक ही सिपाही था जिसका नाम था गजाधर प्रसाद शर्मा। गजाधर प्रसाद शर्मा का कहना था, जब इससे पूछा गया तो गजाधर शर्मा बताएं कि जब मैं उस वक्त थाने में था ना, तो पिताजी को देखकर मुझे ऐसा लगा कि कोई भिखमंगा अंदर घुसाया है पुलिस थाने के अंदर, तो इसीलिए मैंने उसे, अ, मतलब आपके पिताजी को आवाज़ भी लगाई, लेकिन तब तक आपके पिताजी एसएचओ यानी कि राघवेंद्र प्रताप सिंह के टेबल तक वो पहुंच चुके थे। राघवेंद्र प्रताप सिंह तो बेचारे टेबल पर लंच रखकर खाने की तैयारी में लगे हुए थे। तेरह साल हो गए थे उनके शादी के, विवाहित जीवन के तेरह साल हो चुके थे, लेकिन फिर भी उनकी पत्नी इतना भी नहीं अपने पति को पहचान पाई थी कि उनको करेले से नफरत है, घृणा है। ठीक है, वो पराठे के एक लुकमे को तोड़कर सब्जी में लपेटकर जैसे ही मुंह में डाले, एकदम मुंह कड़वा होने के साथ साथ पिताजी तुरंत जो है ना राघवेंद्र प्रताप के टेबल तक पहुंच गए। जैसे ही एक लुकमा मुंह में डाले ना, एक तो दिमाग मूड ऑफ हो गया, प्लस पिताजी सामने आकर खड़े हो गए। राघवेंद्र प्रताप सिंह बता रहे हैं, जैसे ही मैं मुंह में पराठे के एक लुकमे को तोड़कर सब्जी के साथ, करेले के सब्जी के साथ मुंह में रखा, वैसे ही पिताजी तुम्हारे सामने आ गए। मैंने पूछा कि क्या बात है, तो पिताजी बताए मुझको, लेकिन फिर उनकी बात मुझे समझ में नहीं आई। वो साफ-साफ बोल ही नहीं पा रहे थे, उनकी बात मुझे समझ में नहीं आई और मुझे लगा कि मतलब ये भिखमंगा है और बाहर से जो है ना मेरे खाने को देखकर अंदर घुसाया है, और इसीलिए मैंने अपने थाने के सिपाही गजाधर प्रसाद शर्मा को ज़ोर से चिल्लाया, एकदम गुस्सा होकर, और बोला कि इसे बाहर लेकर जाओ, ठीक है। और तुम्हारे पिताजी को गजाधर शर्मा जो है ना घसीटते हुए थाने से बाहर लेकर चला गया। गजाधर शर्मा का कहना था कि कोई मारपीट नहीं हुई, मैं आपके पिताजी को मारा नहीं था, बस हमें लगा था कि भिखमंगा है, हमें क्या पता था कि आपके पिताजी जो है ना बकेली ग्राम के प्रधान हैं। S H O Raghavendra Pratap Singh का कहना था, वो बाद में पछता रहे थे। जब मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई ना, तब बाद में जब पूछताछ चल रहा था तो S H O Raghavendra, S H O जो थे राघवेंद्र प्रताप सिंह, वो बाद में पछता रहे थे कि अगर उन्हें मालूम होता कि यह आदमी बकेली ग्राम का प्रधान है और भूतपूर्व अध्यापक है तो शायद थाने में दो चार घंटे वो बिठा लेते, लेकिन उन्हें नहीं पता था। और गजाधर शर्मा को चिल्लाकर बुलाए और घसीटते हुए गजाधर शर्मा थाने से बाहर निकाल दिया। गजाधर प्रसाद शर्मा का कहना था कि मेरे पिताजी के होंठ कटे हुए थे, जो निचला होंठ था वो बहुत ज़्यादा कटा हुआ था, खून निकल रहा था, ठुड्डी पर, ठुड्डी जो है ना इस पर खरोच के निशान थे रगड़ खाने की वजह से, या तो कहीं गिरे होंगे नहीं तो एक्सीडेंट हुआ होगा, तो ठुड्डी पर मतलब रगड़ खाने की वजह से ठुड्डी पर खरोच के निशान हो गए थे और कोहनियाँ छिली हुई थी, कोहनी जो है ना ये छिली हुई थी। सुबह दस बजकर दस मिनट से लेकर अब तक शायद वह प्यास को भी याद ना रख सके होंगे। मेरे पिताजी अभी तक पानी पिए थे या नहीं, इस बात का पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है।
उनका दिमाग इस काबिल भी नहीं था कि वो प्यास को भी याद रख सके। वो ये भी भूल गए थे कि उनको पानी भी पीना है। लेकिन हाँ, मेरे पिताजी जब पुलिस थाना पहुँचे थे तो उनका मस्तिष्क इतना नशे में होने के बावजूद भी, उनका दिमाग इतना कमज़ोर होने के बावजूद भी उनके दिमाग में ये ख्याल रहा होगा कि चलो पुलिस थाना पहुंचकर हम अपने गांव का पता पूछ लेते हैं या फिर ट्रैक्टर का पता पूछ लेते हैं, नहीं तो हमारा जो कागजात, जो अदालत के कागजात थे और पैसे थे वो छिन गए थे, उसकी कंप्लेन लिखवा दें। ये ख्याल जो है ना मेरे पिताजी के दिमाग में था, तभी वो पुलिस थाना पहुँचे थे। इस तरह अंदाज़ा लगाना कि मेरे पिताजी के साथ ऐसा हुआ होगा, वो यहाँ पर गए होंगे, इस तरह अंदाज़ा लगाना ना मुझे अंदर से बुरी तरह से बेचैन कर देता था। मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई थी और वो भी नहीं तो रहस्यमयी तरीके से, और इस तरह मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि उनके साथ ऐसा हुआ। मुझे खुद नहीं पता कि मेरे पिताजी के साथ क्या हुआ, उनकी मौत कैसे हुई। और इस तरह जब मैं अंदाज़ा लगाता हूँ ना तो ये बात मुझे अंदर से झिझोर देती है। मैं काफ़ी बेचैन हो जाता हूँ कि काश मैं पिताजी के साथ रहता। और उस वक्त मेरे पिताजी सिर्फ नशे, धतूरे के नशे या फिर Tirichh के जहर से नहीं लड़ रहे थे, बल्कि हमारे मकान को बचाने की चिंता भी उन्हें नशे से बार-बार बाहर ला रही थी। उनका दिमाग पूरी तरीके से मतलब ऐसा लग रहा था कि फट जाएगा, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन फिर भी उस वक्त तो वो धतूरे के नशे और Tirichh के जहर से तो लड़ ही रहे थे, उसके साथ-साथ उनके, उन्हें इस बात की भी चिंता थी कि हमारा मकान कहीं छिन न जाए। हमारे मकान छिन जाने की चिंता भी जो है ना उन्हें बार-बार इस नशे से बाहर ला रही थी। उस वक्त तक शायद पिताजी को लग रहा होगा कि ये सब कुछ सपना है, लेकिन अफसोस ये कोई बुरा सपना नहीं था, ये सच्चाई थी। अब देखिए आगे क्या हुआ। दो बजकर पंद्रह मिनट यानी कि सवा दो बजे के आसपास पिताजी को शहर के बिल्कुल उत्तरी छोर पर बसी हुई इतवारी कॉलोनी में घिसे, घिसटते हुए देखा गया था। दो बज के पंद्रह मिनट पर, मतलब एक बज के पंद्रह मिनट पर ये जो है ना पुलिस स्टेशन गए थे। पुलिस, पुलिस स्टेशन यानी कि पुलिस थाना से निकलने के बाद ये कहाँ गए इस बात की जानकारी नहीं मिलती है, लेकिन दो बजकर पंद्रह मिनट पर वो उन्हें कहाँ देखा गया तो इतवारी कॉलोनी, जो कि कहाँ है, शहर के बिल्कुल उत्तरी छोर पर बसी कॉलोनी जिसका नाम था इतवारी कॉलोनी, वहाँ पर पिताजी को घिसटते हुए देखा गया था। और वो जो कॉलोनी थी ना वो सर्राफा के जौहरियों, पीडब्ल्यूडी के बड़े ठेकेदारों और रिटायर्ड अफसरों की थी, बड़े-बड़े लोगों की थी और कुछ समृद्ध पत्रकार और उसके बाद से कवि भी वहीं ठहरते थे, जो कुछ समृद्ध पत्रकार होते हैं, कवि वगैरह होते हैं, वहीं पर ठहरते थे और वहीं पर पिताजी को घिसटते हुए देखा गया था। वहाँ का माहौल, उस कॉलोनी का माहौल जो है ना, शांत और घटनाहीन था। और जिन जिन लोगों ने इतवारी कॉलोनी में मेरे पिताजी को घिसटते हुए देखा था ना, उन लोगों ने बताया कि मेरे पिताजी के शरीर के ऊपर एक भी कपड़े नहीं बचे हुए थे, सिर्फ सिवाय एक जांघिया को छोड़कर, सिर्फ एक जांघिया यानी कि अंडरवेयर बचा हुआ था। और वो जो जांघिया था ना, उसके भी जो नाड़े होते हैं ना, वो टूट चुके थे और बार बार उनका जांघिया नीचे गिर रहा था और पिताजी अपने बाएं हाथ से अपने जांघिया को संभाल रहे थे। ये हालत हो गई थी मेरे पिताजी की। और जितने भी लोग मेरे पिताजी को इस हालत में देखे थे, जितने भी लोग मेरे पिताजी को इतवारी कॉलोनी में घिसटते हुए देखे थे, उन लोगों को लग रहा था कि ये कोई पागल आदमी है, इसके शरीर पर कुछ भी नहीं है सिर्फ सिवाय जांघिया के, और जांघिया भी बार बार गिर रहा है और उसको बाएं हाथ से वो समेट रहा है, ये कोई पागल है। सोचिए, शहर के लोगों ने मेरे पिताजी को क्या क्या नहीं कह दिया, उसको भिखमंगा बोल दिया, पागल बोल दिया, अब क्या बाकी रह गया था। इस तरह की घटना मेरे पिताजी के साथ हो गई थी। कितनी दर्द भरी घटना, कितनी दर्दनाक घटना। अब देखिए आगे क्या हुआ, आगे की कहानी मैं आप लोगों को बताती हूँ। यहाँ तक लीजिए फिर से फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आगे सुनिए। इतवारी कॉलोनी के आसपास के लोगों से पूछा गया तो कुछ लोगों ने बताया कि जो आपके पिताजी हैं ना, वो बीच-बीच में गालियाँ बक रहे थे, जबकि उसी इतवारी कॉलोनी में रहने वाले एक रिटायर्ड तह-, तहसीलदार, रिटायर्ड तहसीलदार थे जिनका नाम था सोनी साहब, और शहर के सबसे बड़े अखबार के विशेष संवाददाता और कवि सत्येंद्र थपलियाल। एक रिटायर्ड तहसीलदार थे जिनका नाम था सोनी साहब, और एक शहर के सबसे बड़े विशेष संवाददाता और कवि भी थे जिनका नाम था सत्येंद्र थपलियाल। इन दोनों जन का कहना था कि नहीं, आपके पिताजी गालियाँ नहीं बक रहे थे, हम लोगों ने आपके पिताजी के की बातों को ध्यान से सुना था। दरअसल आपके पिताजी बार-बार चीख चीख कर जोर जोर से ये बोल रहे थे कि मैं Ram Swarth Prasad, ex school headmaster and head of Gram Bakeli, यानी कि मैं राम स्वार्थ प्रसाद हूँ, ex school headmaster and head of Gram Bakeli, यानी कि मैं स्कूल का हेडमास्टर और बकेली ग्राम पंचायत का प्रधान हूँ। ये जोर जोर से चीख चीख कर ये बातें बोल रहे थे। थपलियाल जी का कहना था कि मुझे आपके पिताजी पर बहुत ज़्यादा तरस आया, ठीक है। दरअसल उस वक्त मुझे अमेरिकी दूतावास के किसी खास पार्टी में संगीत सुनने के लिए दिल्ली जाना था, इसीलिए मैं वहाँ पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, आपके पिताजी को ज़्यादा नहीं देखा। लेकिन हाँ, आपके पिताजी पर जब तरस आया ना, तो जो लड़के उन्हें तंग कर रहे थे पागल समझकर, उनको मैं डांटा कि चलो जाओ यहाँ से, तंग क्यों कर रहे हो बेचारे को, ठीक है। लेकिन दो तीन लड़कों ने बताया कि ये जो आदमी है ना, ये राम रतन सराफ की बीवी और साली पर हमला करने वाला है। और मुझे भी ऐसा लगने लगा कि सच में ये कोई बदमाश होगा जो कि नाटक कर रहा है।
पागल का एक्टिंग कर रहा है। ये कौन बोल रहे हैं? थपलियाल जी बोल रहे हैं कि मुझे भी ऐसा लगा उस वक्त कि सच में ये कोई बदमाश होगा जो कि नाटक कर रहा है। सभी लड़के पिताजी को चिढ़ा रहे थे, तंग कर रहे थे, परेशान कर रहे थे और पिताजी बीच बीच में ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर यही बात बोल रहे थे कि मैं Ram Swarat Prasad, ex school headmaster and head of gram Bakeli, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर ये बोल रहे थे। अगर हिसाब किया जाए, अनुमान लगाकर हिसाब किया जाए ना, तो पिताजी शहर में दस बजकर दस मिनट पर मिनरवा टॉकीज पर जब उतरे थे पहली बार, तब से लेकर वो जहाँ जहाँ गए, सबसे पहले गए थे देशबंधु मार्ग के स्टेट बैंक में घुसे थे ना, उनको लगा था कि भूमा भूमि विकास बैंक है, ठीक है, जिन जहाँ पर उनके गांव का लड़का काम, तो सबसे पहले वो स्टेट बैंक में गए थे, उसके बाद से गए थे पुलिस थाना, उसके बाद से इतवारी कॉलोनी, मतलब सभी जगहों को अगर मिलाकर हिसाब किया जाए तो पिताजी तीस बत्तीस किलोमीटर भटक चुके थे। और जहाँ जहाँ ये गए थे ना, वो जगह एक ही दिशा में नहीं है, अलग अलग दिशाओं में है। इसका मतलब ये कि पिताजी की दिमागी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, वो ठीक से सोच नहीं पा रहे थे, उनको ठीक ठाक कुछ सूझ नहीं रहा था, उनका दिमाग जिधर घूम जा रहा था उधर अचानक किधर भी चलना स्टार्ट कर दे रहे थे। और रही बात राम रतन सर्राफ की बीवी और साली पर हमला करने की बात, तो पिताजी वहाँ पर हमला करने नहीं बल्कि पानी मांगने गए होंगे, क्योंकि उनको प्यास लगा था। जब से आए थे हो सकता है कि उन्हें पानी नहीं मिला हो और वो गए हों उनके पास पानी मांगने के लिए, और पिताजी का ये हुलिया देखकर वो जो उनकी बीवी और साली है डर गई हो, क्योंकि भौं के ऊपर जो है ना चोट लग गया था, तो खून बहने की वजह से खून जो है ना रिस कर आंखों पर टपक रहा था, और उसके बाद से होठ के होठ तो फट ही गया था और होठ से भी खून निकल रहा था, शरीर जो है ना गंदा हो गया था, चेहरा पर धूल जम गया था, एकदम भूत की तरह। इस तरह का हुलिया देखकर औरतें डर गई होंगी और इसीलिए वो चिल्लाई होंगी, और सभी लोगों को लग रहा होगा कि राम रतन सराफ की बीवी और साली पर हमला हुआ है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और जो आँख के ऊपर जो भौ था, भौ के ऊपर जो चोट लगी थी ना, वो इतवारी कॉलोनी में ही लगी थी, क्योंकि लड़के जो चिढ़ा रहे थे ना, वो बीच बीच में ढेला भी मार रहे थे मेरे पिताजी को। सोचिए, अब देखिए आगे क्या हुआ। वो जगह दूर नहीं है जहाँ पर पिताजी को सबसे ज़्यादा चोट लगी, जहाँ पर पिताजी को सबसे ज़्यादा मारा गया। वो जगह का नाम है नेशनल रेस्टोरेंट नाम का रेस्टोरेंट था। नेशनल रेस्टोरेंट के एक सस्ते ढाबे के सामने खाली जगह पर पिताजी घिर गए थे और वहीं पर पिताजी को सबसे ज़्यादा चोटें लगी थी। और ये जो जगह है ना, ये इतवारी कॉलोनी से ज़्यादा दूर नहीं है, नज़दीक ही में है। नेशनल रेस्टोरेंट नाम का एक सस्ता ढाबा था और उसी के सामने खाली जगह थी, वहाँ पर घिर गए थे पिताजी। जितना भी लड़कों का झुंड था ना, उसमें बड़े लड़के भी शामिल थे, ये नहीं कि छोटे छोटे लड़के हों, बड़े लड़के भी शामिल हो गए थे और पिताजी को चिढ़ा रहे थे, ढेले मार रहे थे। जो नेशनल रेस्टोरेंट यानी कि इस ढाबा का नौकर था, जिस जो इसमें काम कर रहा था, जिसका नाम था सत्ता, उसका कहना था कि पिताजी से एक गलती हुई थी। वो क्या किए थे पिताजी कि वो गुस्से में आकर ढेला मारना शुरू कर दिए थे, पत्थर उठाकर मारना शुरू कर दिए थे। और हुआ ये कि उसी में का एक ढेला एक सात आठ साल के लड़के विकी अग्र, विक्की अग्रवाल को जाकर लग गया। पिताजी गुस्से में आकर ढेला मारना शुरू कर दिए थे और उसी में से एक ढेला जो है ना सात आठ साल के लड़के विक्की अग्रवाल को जाकर लग गया और उसके मतलब उसको सात आठ टाके पड़े थे, बहुत ज़्यादा टाका पड़ा था। और इसीलिए लड़कों का झुंड और भी ज़्यादा खतरनाक हो गया, और भी ज़्यादा भीड़ लग गई और लड़के और भी ज़्यादा इकट्ठा होकर पिताजी को पत्थर चलाकर मारने लगे और उनके पीछे लग गए। सरदार सतनाम सिंह, जो कि कौन था, ये ढाबे का मालिक था, नेशनल रेस्टोरेंट, इस ढाबे का मालिक था सरदार सतनाम सिंह। इसने बताया कि उस वक्त पिताजी के जिस्म पर सिर्फ एक पट्टेदार चड्ढी बची हुई थी, बाकी सारे कपड़े जो है ना फट कर निकल चुके थे। पूरा चेहरा जो है ना धूल और गंदगी में लिथड़ा हुआ था, सिर्फ पट्टेदार चड्ढी बची हुई थी। दुबला पतला शरीर था, हड्डी दिखाई दे रही थी, सीने के बाल दिखाई दे रहे थे, बहुत ज़्यादा मतलब लिथड़ा हुआ, आप बोल सकते हैं धूल मिट्टी में लिथड़ा हुआ। और उसके बाद से वो होता नहीं है एकदम भूत की तरह दिखाई देना, उनका सफ़ेद जो बाल था वो एकदम क्या बोला जाता है बिखर गया था, ठीक, बहुत ही मतलब बुरी हालत हो गई थी पिताजी की। अब बताइए ना, उनको उतने सारे लड़के जो है ना पीछे पड़कर, लड़कों का झुंड जिसमें बड़े-बड़े लड़के भी थे, ढेला चला चला कर, पत्थर चला चला कर मार रहे थे, तो उस तरह की हालत तो उनके साथ हो गई ही ना। और ढाबे का जो कप प्लेट धोने वाला नौकर था जिसका नाम था हरी, उसका कहना था कि पिताजी गालियां भी दे रहे थे, जबकि मेरे हिसाब से जहां तक मेरा अनुमान है कि पिताजी गालियां नहीं दे रहे होंगे, क्योंकि जब से मैं पिताजी को जानता हूँ ना, मतलब जब तक, जब से मैंने होश संभाला है, पिताजी को आज तक गालियाँ देते हुए नहीं सुना है। और मुझे लगता है कि पिताजी उस वक्त गालियाँ नहीं दे रहे होंगे। अब तक तो पिताजी को लग रहा होगा कि ये सब कुछ सपना है, मतलब पिताजी को लग रहा होगा कि ये सब कुछ क्या है, सपना है, ये रियलिटी नहीं है। ये Tirichh का काटना, फिर धतूरे का काढ़ा पीना, तेली के खेत में से धतूरे का जो बीज है उसको ढूंढ कर काढ़ा पीना, उसके बाद से शहर आना, ये सब कुछ, ये सब कुछ उन्हें सपना लग रहा होगा। उन्हें लग रहा होगा कि ये सब कुछ अवास्तविक है, रियलिटी नहीं है, ये सच्चाई नहीं है, मैं सपने में हूँ, उनको ऐसा लग रहा होगा। ये सब जितनी भी घटनाएं हैं उनको ऊल जलूल, उटपटांग और बेमतलब की लग रही होगी, ठीक है। उसके बाद से हुआ ये कि पिताजी की मतलब उन वो तो ये विश्वास कर लिए होंगे ना कि ये सब कुछ क्या है, सपना है। जैसे ही मैं सपने से बाहर निकलूंगा, यानी कि मेरी नींद खुलेगी, तो मेरे सामने मेरे बच्चे होंगे, मेरी बीवी होगी, ठीक है, और चिड़िया के घोंसले होंगे, मतलब चिड़िया का झुंड दिखाई देगा, मेरा अपना घर होगा। इनको ऐसा लग रहा होगा उस वक्त जो ये सभी घटना उनके साथ हो रही थी। तो वो मतलब अब तब तक तो वो सपना मान चुके होंगे, ठीक है। हुआ ये कि पिताजी की कनपट्टी पर, जैसा कि रेस्टोरेंट के मालिक सरदार सतनाम सिंह ने बताया कि होठ, भौ के ऊपर चोट भी लग गई थी, खून रिस कर नीचे आँख तक गिर रहा था, होठ भी फट गया था, इससे भी खून निकल रहा था, शरीर दुबला पतला हड्डी दिखाई दे रहा था। उसके बाद से उन, उनके शरीर के ऊपर सिर्फ एक पटेदार चड्ढी बच गई थी, उनका बहुत ही बुरा हालत हो गया था। और पिताजी की कनपट्टी, माथे, पीठ और शरीर के दूसरे हिस्सों पर कई ईंटें और ढेले लगे थे, बहुत सारे। मतलब पिताजी के कनपट्टी, माथे, पीठ, शरीर के दूसरे हिस्से पर भी कई ईंटें और ढेले लगे थे। वो लड़कों के जो झुंड थे, बहुत सारे ढेले मारे थे। और सड़क का जो ठेकेदार है अरोड़ा, अरोड़ा के 20-22 साल का एक लड़का था जिसका नाम था संजू, उसने तो 2-3 बार लोहे की रॉड से पिताजी को मारा था। संजू नाम का लड़का जो कि ठेकेदार अरोड़ा का, सड़क का ये ठेकेदार था जो कि सड़क का ठेका लेता था, इसका बेटा था संजू। इसने 2-3 बार लोहे की रॉड से मेरे पिताजी को मारा था। अगर इतनी चोट किसी इंसान को लग जाए ना तो उसकी मौत हो जाती है। लेकिन मेरे पिताजी उस वक्त जिंदा थे, उन्हें लग रहा था कि ये सब कुछ क्या है, सपना है, और सपने में उनको दर्द का एहसास नहीं हो रहा था। वो सोच रहे थे कि ये रियलिटी में तो हो ही नहीं सकता है ना, ये सब कुछ सपना है, इसीलिए वो ज़ोर ज़ोर से ढेला मारने की कोशिश कर रहे होंगे, मतलब बहुत सारे ढेला मारे होंगे, पत्थर मारे होंगे, ताकि किसी लड़के के सर पर जाकर लग जाए। जब सर पर जाकर ढेला लगेगा तो सर फट जाएगा और तब मेरा शायद सपना टूट जाए, मैं नींद से जग जाऊं। इसलिए वो ज़ोर ज़ोर से ढेला मार रहे होंगे, या फिर वो ज़ोर ज़ोर से इसलिए चिल्ला रहे थे, ज़ोर ज़ोर से इसलिए चीख रहे थे कि शायद वो अपने सपने से नहीं जग पा रहे हो ना, तो चीखने की वजह से घर में जो लोग होते हैं, यानी कि उनकी बीवी, हम या फिर आ, हमारी बहन, उन्हें जगा दे। मतलब ज़ोर ज़ोर से वो चीख इसलिए रहे थे ताकि उनको लग रहा था कि ये सपना है और वो खुद से नहीं जग पा रहे हैं, तो उनके घर वाले जगा दे, यानी कि मैं जगा दूं या फिर मेरी माँ जगा दे या फिर मेरी बहन जगा दे। इसलिए वो ज़ोर ज़ोर से चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, ढेला मारने की कोशिश कर रहे थे ताकि किसी तरह वो सपने से जग जाए। उन्हें यकीन हो गया था कि ये सब कुछ क्या है, सपना है, ये सच्चाई तो हो ही नहीं सकती है। ठीक है, अब आगे देखिए हुआ ये कि इसी में एक और विडंबना हो गई। हमारे गांव के ग्राम पंचायत के सरपंच और पिताजी के बचपन के पुराने दोस्त पंडित कंधई राम तिवारी रेस्टोरेंट के सामने सड़क से, रेस्टोरेंट के सामने सड़क से लगभग साढ़े तीन बजे गुजरे थे। देखिए उसी वक्त जब मेरे पिताजी को लड़कों का झुंड जो है ना ढेला मार रहा था, पत्थर मार रहा था, रॉड से मेरे पिताजी को मारा जा रहा था ना, उसी वक्त हुआ ये कि हमारे गांव के ग्राम पंचायत, जिस ग्राम पंचायत के मेरे पिताजी प्रधान थे ना, उसी ग्राम पंचायत के सरपंच और मेरे पिताजी के बचपन के पुराने दोस्त पंडित कंधई राम तिवारी उसी रेस्टोरेंट के सामने वाली सड़क से लगभग साढ़े तीन बजे गुजरे थे। उन्होंने भीड़ को देखा और उन्होंने पूछा भी था कि ये भीड़ क्यों लगी हुई है, तो वहाँ के लोगों ने बताया कि एक पाकिस्तानी जासूस पकड़ा गया है जो पानी की टंकी में जहर डालने के लिए जा रहा था और इसीलिए लोग उसको पीट रहे हैं, भीड़ लगी हुई है, कोई पत्थर से मार रहा है, कोई रॉड से मार रहा है।
सोचिए मेरे पिताजी को क्या क्या नहीं कह दिया गया। पाकिस्तानी जासूस कह दिया गया, पागल कह दिया गया, भिखमंगा कह दिया गया, बदमाश कह दिया गया और बाकी क्या ही रह गया था। इतनी दर्दनाक घटना मेरे मेरे पिताजी के साथ आज तक ज़िंदगी में कभी नहीं हुई थी जो उस दिन हुई। पंडित कंधई राम वो जाकर भीड़ में देखते भी जिसको पीटा जा रहा था, यानी कि मेरे पिताजी को, वो जाकर देखते कि आखिर किसको पीटा जा रहा है। लेकिन हुआ ये कि उसी समय पंडित कंधई राम तिवारी की बस आ गई। उनको गांव जाना था बस पकड़ के, तो उसी वक्त उनकी बस आ गई और उन्होंने रिक्शा वाले को आगे बढ़ाने के लिए बोला और वो चले गए। और ताज्जुब की बात यह है ना कि राज्य परिवहन की वो बस जो हमेशा आधा पौन घंटा लेट आती थी, उस दिन एकदम सही समय पर आई थी। एक दो मिनट भी लेट नहीं हुई थी वो बस। अगर एक दो मिनट लेट हो जाती ना तो शायद पंडित कंधई राम तिवारी उस भीड़ में जाकर देखते कि किसको पीटा जा रहा है और वो मेरे पिताजी को पहचान लेते और शायद मेरे पिताजी को वो बचा लेते। देखिए नसीब की बात है, ताज्जुब की बात है कि बस एक दो मिनट भी लेट नहीं आई थी। देखें ऊपर वाले का करिश्मा, जो बस हमेशा हर रोज आधा पौन घंटा लेट आती थी, उस दिन एकदम सही समय पर आई थी, एक दो मिनट भी लेट नहीं की थी। और पंडित कंधई राम तिवारी जो है ना, वो रिक्शा वाले को बोले कि आगे बढ़ाओ भाई, मेरी बस आ गई। और पंडित कंधई राम तिवारी चले गए। अगर एक दो मिनट लेट आती तो शायद वो मेरे पिताजी को देख लेते और मेरे पिताजी को बचा लेते। अब देखिए हुआ क्या, भीड़ तब तक रही, लड़के उन्हें तब तक मारते रहे जब तक उनका शरीर जो है ना हिलना डुलना बंद नहीं हो गया, ज़मीन पर वो लेट कर ऐसे गिर ना गए, मतलब बेहोश टाइप का ना हो गए, तब तक जो है ना उनको लोग पीटते रहे। ठीक है, सतनाम सिंह ने सत्ता से कहा, मतलब जब कुछ देर हो गया, लोग जो है ना तब तक पीटते रहे जब पिताजी शांत नहीं हो गए, उनका शरीर जो है ना हिलना डुलना बंद नहीं हो गया, तब तक लोग पीटते रहे। अब जब देखे कि पिताजी हरकत नहीं कर रहे हैं, उनका शरीर हिल नहीं रहा है, डुल नहीं रहा है, तो लोग छोड़ दिए और चले गए। भीड़ खाली हो गई और पिताजी अकेले उस खाली जगह पर पड़े हुए थे। खून जो है ना उनके चेहरे से, पूरे शरीर से गिर रहा था। और उसके बाद से इसी तरह 10-15 मिनट हुआ। 10-15 मिनट के बाद सतनाम सिंह जो कि ढाबे का मालिक था, उस, उसने देखा कि 15 मिनट के बाद भी पिताजी का जो शरीर है हिल डुल नहीं रहा है, तो पिताजी सत्ता से कहे कि जाओ उसके मुंह पर पानी की छींटे मारो। ठीक है, लेकिन सत्ता डर रहा था, पुलिस की इंक्वायरी पूछताछ से ये डर रहा था कि मैं क्यों जाऊँ, मुझसे मतलब बेकार में मैं फंस जाऊँगा, इसीलिए वो डर रहा था। तो सतनाम सिंह खुद एक बाल्टी पानी उठाया और ले जाकर मेरे पिताजी के शरीर पर दे मारा, मतलब पानी डाला। और दूर से पानी डालने के कारण ज़मीन की जो मिट्टी है वो गीली होकर पिताजी के शरीर में लिथड़ गई, यानी कि पिताजी धूल और कीचड़ के साथ एकदम लिथड़े हुए हो गए थे। पूरा उनका शरीर जो है ना पानी और कीचड़ में लिथड़ा हुआ था। ठीक है, अब देखिए आगे क्या हुआ। आगे पाँच बजे तक, पाँच बजे तक पिताजी वहीं पर पड़े रहे, मतलब उनका शरीर ना ही हिल रहा था ना ही डुल रहा था, वहीं पर पाँच बजे तक पड़े रहे थे। और उसके बाद पाँच बजे सतनाम सिंह ढाबा बंद करके डिलाइट टॉकीज में और मिलो सजना फिल्म देखने चला गया। वो डिला सतनाम सिंह ये भी डर गया था कि अगर पुलिस आई और पूछताछ हमसे भी करने लगी तो फिर मैं भी इस केस में उलझ जाऊंगा, उससे अच्छा मैं भी क्या करता हूँ, ये अपना ढाबा बंद कर देता हूँ, रेस्टोरेंट बंद कर देता हूँ। तो ये पाँच बजे सतनाम सिंह क्या कर दिया, अपना ढाबा बंद करके डिलाइट टॉकीज में ऑन मिलो सजना फिल्म देखने चला गया। अब देखिए हुआ ये कि उस समय लगभग छः बजे थे जब सिविल साइंस की पटरियों पर एक कतार में बनी मोचियों की दुकान में से एक मोची गणेशवा की गुमटी में पिताजी ने अपना सिर घुसेड़ा। देखिए उस समय लगभग कितना बज रहा था, छः बज रहा था। छः बजे, छः उस वक्त बज रहे थे जब सिविल साइंस की पटरियों पर एक कतार में बनी मोचियों की दुकान में, एक कतार में मोचियों की दुकान बनी हुई थी और उसी में से एक मोची का नाम था गणेशवा। गणेशवा की गुमटी में पिताजी ने अपना सिर घुसेड़ा, यानी कि उस गुमटी में पिताजी अंदर घुसकर और कोने में जाकर दुबक कर बैठ गए। उस वक्त उनके शरीर पर वो जो पट्टीदार चड्ढी थी ना, वो भी नहीं थी। पिताजी घुटने और हाथ के बल के मतलब घुटने और हाथ के बल से वो चलकर और गुमटी में घुसे थे और दुमक कर बैठ गए थे। उस वक्त उनका जो मतलब पूरा शरीर था, उनका जो चेहरा था एकदम राक्षस की तरह दिखाई दे रहा था। ऐसे लग रहा हो मतलब कोई भी इंसान देखकर डर जाए। और इसीलिए गणेशवा गणेशवा जो उस गुमटी में बैठा था, पिताजी को देखकर डर कर बाहर निकल आया गुमटी से और पिताजी गुमटी में एक कोने में दुबक कर ऐसे बैठे हुए थे। अब आगे की कहानी मैं आप लोगों को बताती हूँ, फिर से यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट। अब आगे सुनिए, जैसा कि मेरे पिताजी के शरीर के ऊपर एक भी कपड़ा नहीं था, पट्टेदार चड्ढी भी थी वो भी फटकर निकल चुकी थी और मेरे पिताजी घुटने के बल रेंग कर गणेशवा के गुमटी में घुसे थे। गणेशवा, अब सुनिए, गणेशवा जो है ना वो हमारे गांव के तालाब के पार वाले टोले का मोची है, याद रखना है। गणेशवा कौन है? गणेशवा को मैं भी अच्छे तरीके से जानता हूँ और पिताजी भी जानते थे। गणेशवा हमारे गांव के तालाब के पार वाले, तालाब के उस पार वाले टोले का मोची है। और गणेशवा का कहना था कि मुझे बहुत ज़्यादा, मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और मास्टर साहब को मैं पहचान नहीं पाया। वो बहुत ज़्यादा डरावने दिख रहे थे, पूरा शरीर उनका जो है ना कीचड़ में लिथड़ा हुआ था, ठीक है, और अचानक मेरे गुमटी में घुस पड़े। मैं डर कर गुमटी से बाहर निकल गया और सभी मोची को चिल्लाया, जो आसपास के गुमटी में मोची बैठे हुए थे सभी को चिल्लाया। सभी लोग आकर इकट्ठा हो गए और मेरे गुमटी में झांक कर देखा गया तो गुमटी के कोने में टूटे फूटे जूते थे और चमड़े के टुकड़े थे, उसी में दुबके पड़े थे पिताजी आपके। शरीर पर कुछ था नहीं, साँसें कुछ कच चल रही थी। पिताजी को खींचकर गुमटी से बाहर पटरी पर निकाला गया। तब गणेशवा ने मेरे पिताजी को पहचान लिया। ठीक है, जब गुमटी से बाहर पिताजी को पटरी से, पटरी पर बाहर निकाला गया, लिटाया गया, तब गणेशवा ने मेरे पिताजी को पहचान लिया और गणेशवा ने बताया कि मैंने आपके पिताजी के कान में आवाज़ें भी दी थी और उस वक्त आपके पिताजी आ, कुछ राम स्वारथ और बकेली जैसा कहा था और उसके बाद से वो चुप हो गए। कुछ राम स्वारथ और बकेली जैसा कहा था और उसके बाद से वो चुप हो गए और चुप ही रह गए, यानी कि मेरे पिताजी की मौत हो गई। मृत्यु छः बज के पंद्रह मिनट यानी कि सवा छः बजे के आसपास हुई थी मेरे पिताजी की। दिनांक याद रखिएगा, डेट है सत्रह मई उन्नीस सौ बहत्तर और उस वक्त चौबीस घंटे हो गए थे Tirichh को काटे हुए, यानी कि उसी समय एक दिन पहले Tirichh ने मेरे पिताजी को काटा था और ठीक चौबीस घंटे पर मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई सवा छः बजे। शहर के मुर्दा घर में पुलिस ने मेरे पिताजी के शव को यानी कि मरा हुआ शरीर को रखवा दिया। पोस्टा पोस्टमार्टम हुआ और पोस्टमार्टम के रिपोर्ट में उनकी हड्डियाँ जो है ना, उनके मतलब रिपोर्ट में लिखा हुआ था कि उनकी हड्डियाँ कई जगह से फ्रैक्चर हो गई थी, दाईं आँख तो पूरी तरह फूट चुकी थी, कॉलर बोन टूटा हुआ था यानी कि कॉलर का जो हड्डी होता है वो टूटा हुआ था और बहुत सारे जख्म पिताजी को लगे हुए थे। मानसिक सदमे और अधिक रक्तस्राव के कारण मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई थी। मेरे पिताजी की मृत्यु कैसे हुई थी, रिपोर्ट में लिखा हुआ था मानसिक सदमे और अधिक रक्त स्राव के कारण, यानी कि ज़्यादा खून बह जाने के कारण। मुंह से भी खून निकल रहा था, आँख सर से भी खून निकल रहा था और मानसिक तनाव उस पर था। हमारे मकान को बचाने की चिंता थी और अंदर से जो Tirichh का जहर था वो भी एक तरह से उनको आ, क्या कर रहा था, किसी भी तरह मतलब उनका माइंड जो है ना एक जगह स्थिर नहीं था और और भी ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा था Tirichh का जहर उनको, और उस वजह से मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई। सोचिए 24 घंटे में 17 मई उन्नीस सौ बहत्तर को शाम को सवा छः बजे मे, आ, मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई। उसके 24 घंटे पहले क्या हम लोग अनुमान लगा सकते थे कि पिताजी के साथ ऐसी ऐसी घटना होगी?
उनको पागल कह दिया जाएगा, भिखमंगा कह दिया जाएगा, बदमाश कह दिया जाएगा, पाकिस्तान का जासूस कह दिया जाएगा। क्या 24 घंटे पहले हम लोग अनुमान लगा सकते थे? और क्या आप लोग कहानी के कुछ देर पहले ये अनुमान लगा सकते थे कि पिताजी के साथ ऐसा हो सकता है या फिर हो सकता था? नहीं ना। लेकिन ये सब पिताजी के साथ हुआ और आखिरकार मेरे पिताजी की मौत हो गई। मेरे पास थानू था और वो भी कह रहा है और वो भी अभी भी कहता है कि सच में आज मुझे पता चल गया और यकीन हो गया कि तिरिछ के काटने के बाद इंसान की मौत हो जाती है 24 घंटे के अंदर। आखिर पिताजी के ऊपर भी तिरिछ का असर दिख गया, तिरिछ ने अपना असर दिखा ही दिया, मेरे पिताजी की मौत हो गई। पंडित राम अवतार का भी कहना था कि हाँ बिल्कुल ये तिरिछ के ही जहर का असर है जो कि 24 घंटा में मृत्यु हो गई। हो सकता है कि पंडित राम अवतार धतूरे की काढ़े की बात छुपाने वाले, मतलब धतूरे की काढ़े की बात छुपाने के लिए ये बोल रहे हो कि तिरिछ के जहर की वजह से ही पिताजी की मौत हुई हो, जैसा भी हो, लेकिन 24 घंटे में मेरे पिताजी की मौत हो गई थी। और जब मौत हुई थी तो हो सकता है कि धतूरे का काढ़ा जो है ना वो उल्टी के वजह से ही उनके शरीर से निकल गया हो और तिरिछ के जहर से ही इनकी मौत हुई हो, लेकिन अंततः इनकी मौत हो गई। अब मैं अपने सपने के बारे में बताना चाहता हूँ। लेखक बोल रहे हैं कि अब मैं अपने सपने के बारे में बताना चाहता हूँ जो अक्सर मुझे अभी भी आती है। और वो सपना कुछ इस तरह से होता है कि मैं आ, खेत की मेड़ और गांव की पगडंडियों से होकर जंगल में आया हूँ और जंगल में मैं देखता हूँ कि वो नाला है, कीकड़ का पेड़ मुझे दिखाई देता है और उसके बाद से मैं वो भूरी चट्टान देखता हूँ जो कि बारिश भर नाले के पानी में डूबी रहती है। और फिर मुझे तिरिछ का वो लाश दिखाई देता है। तिरिछ के लाश तिरिछ के लाश को देखकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हो जाता हूँ, बेतहाशा खुश, और मतलब लाठी लेकर, डंडा लेकर मैं उसको खूब कुचल कुचल कर मारता हूँ, उसकी आंखें फोड़ता हूँ, खूब मैं बहुत ज़्यादा बेतहाशा खुश रहता हूँ और उसको खूब कुचल कुचल कर मारता हूँ। मेरे साथ थानू भी रहता है, थानू हाथ में मिट्टी का तेल और उसके बाद से सलाई लिया रहता है, हम लोग उसको जला भी देते हैं। लेकिन फिर मैं देखता हूँ कि मेरे पास थानू नहीं है, चट्टान भी नहीं है और यहाँ तक कि जंगल भी नहीं है। दरअसल मैं शहर में आ गया हूँ। मेरा सपना इस तरह से होता था कि मैं अचानक देखता था कि मैं शहर में आ गया हूँ और मेरा पूरा शरीर का जो कपड़ा है वो मैला हो चुका है, फटा टाइप का है, और मैं कुछ बोल रहा हूँ, बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, मतलब अपने गांव बकेली जाने का रास्ता पूछ रहा हूँ, शोर सुनाई देती है, हज़ारों हज़ारों घंटियाँ जो है ना बजने की आवाज़ सुनाई देती है। ठीक है, मैं भागता हूँ, पूरी तरह से भागने की कोशिश करता हूँ, बेतहाशा भागता हूँ। मेरा जो सांस है ना, मतलब मैं पूरा, मेरा पूरा शरीर बेदम होने लगता है, मेरे फेफड़े फूलने लग जाते हैं। मैं पूरी तरह से भागने की कोशिश करता हूँ और फिर मैं देखता हूँ कि मतलब लोगों की भीड़ जो है ना मेरा पीछा कर रही है मुझे मारने के लिए। मैं पूरा पास पास कदम रख के दौड़ता हूँ, फिर लंबी लंबी छलांग लगाता हूँ, उड़ने की भी कोशिश करता हूँ, इस तरह मेरे साथ हो जाता है, लेकिन वो भीड़ मेरा पीछा करती है और मैं अपने मौत के बहुत ज़्यादा करीब होता हूँ। वो पल आ जाता है जब मेरे जीवन का अंतिम, मतलब मेरे जीवन का अंत होने वाला होता है, वो पल मेरा आ जाता है। मैं बहुत ज़्यादा भागने की कोशिश करता हूँ, सपने से जाग, जागने की कोशिश करता हूँ, अपने आप को पूरा बचाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मुझे मुझे पता रहता है कि ये सब कुछ क्या है, सपना है, और मैं ज़ोर से चीखूँगा, चिल्लाऊँगा तो शायद मैं जग जाऊँ और सपने से मैं बाहर आ जाऊँ, मेरा सपना टूट जाए। मैं पूरा कोशिश करता हूँ और फिर वो पल आ जाता है जब बाहर से मेरी माँ मुझको देखती है और मेरा माथा सहलाकर फिर से मुझे रजाई से ढाँप कर सुला देती है और मुझे उस दुनिया में अकेले छोड़ देती है। मुझसे ख़तरनाक इस इस दर्दनाक सपने को मैं देखता हूँ और उस दर्दनाक सपने में मैं अपने आप को पूरा बचाने की कोशिश करता हूँ। लड़कों की भीड़ मेरे पीछा करती है, मैं पूरा दौड़ता हूँ, छोटी-छोटी पास-पास कदम रख कर दौड़ता हूँ, फिर लंबी लंबी छलांग लगाता हूँ, उड़ने की कोशिश करता हूँ और फिर एक पल ऐसा आता है जैसे कि लगता हो कि मेरे मेरा जो अंत है वो निश्चित है, अब मेरा मृत्यु मेरे बहुत ही ज़्यादा करीब है। मैं उस अकेली, मैं अकेले उस दुनिया में, सपनों की दुनिया में पूरे अपने आप को बचाने की कोशिश करता हूँ और मुझे अकेले माथा सहलाकर जो है ना माँ रजाई से ढाँप कर सुला देती है और मैं उस अकेली दुनिया में भागता रहता हूँ, चीखता रहता हूँ, रोता रहता हूँ, चिल्लाता रहता हूँ, अपनी जान बचाने की कोशिश करता रहता हूँ। माँ कहती है कि मुझे अभी भी नींद में बड़बड़ाने और चीखने की आदत है। माँ कहती है कि मुझे अभी भी नींद में बड़बड़ाने और चीखने की आदत है, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ अपने आप से, और ये सवाल हमेशा मुझे परेशान करता है कि आखिरकार अब मुझे Tirichh के सपने क्यों नहीं आते, अब मैं Tirichh के सपने क्यों नहीं देखता हूँ, अब मुझे पिताजी के सपने क्यों आते हैं, जो कि Tirichh के सपनों से भी बहुत ज़्यादा ये खतरनाक सपने हैं। काश मेरे पिताजी की मौत नहीं हुई रहती, मैं पिताजी के इतनी खतरनाक सपने नहीं देखता। Tirichh का ही सपना ठीक था, पिताजी की नहीं मौत हुई रहती, Tirichh का ही सपना ठीक था, Tirichh का ही मैं सपना देखता, उसी से भागता। किसी तरह मैं Tirichh के, के वजह से सपनों में भागता था, दौड़ता था, चीखला, चीखता था, चिल्लाता था, किसी तरह मेरी आंखें खुल जाती थी। लेकिन Tirichh के सपनों से भी तो खतरनाक ये सपना है मेरे पिताजी का सपना। अब मुझे Tirichh का सपना क्यों नहीं आता है? और यहीं पर कहानी का दी एंड हो जाता है, यहीं पर चैप्टर का दी एंड हो जाता है। पूरी कहानी मैं आप लोगों को बता दी, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कर देने वाली ये कहानी है और कहानी थी जिसे आप लोगों को मैं सुना दी। और I hope आप लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो गए होंगे। बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक घटना हुई मेरे पिताजी के साथ। अभी तक मैं कैरेक्टर में हूँ, मेरे पिताजी बोल रही हूँ, मतलब बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक घटना हुई लेखक के पिताजी के साथ, बहुत ही ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि सच में रियल की घटना है उस तरह।
मतलब वाकई में ये चैप्टर इस कहानी को लिखा गया है। आप लोग कितना इमोशनल हुए, क्या आप लोगों के आंखों से आंसू आया कि नहीं आया, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। कितना अच्छा लगा आप लोगों को ये कहानी समझ में आया कि नहीं, कम-, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। जब मैं खुद इस कहानी को बता रही थी आप लोगों को और ये पूरा कहानी मैं समझ रही थी ना, तो खुद मेरे आंखों से आंसू निकल आया कि वाकई में क्या मतलब क्या कहानी लिखा गया है, कितनी दर्दनाक घटना हुई थी लेखक के पिताजी के साथ। ठीक है, तो I hope आप लोगों को पूरा कहानी समझ में आया होगा, पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर पूर्ण रूप से चैप्टर कंप्लीट नहीं होता है क्योंकि अभी लेखक के बारे में जानना बाकी है। इस चैप्टर के जो राइटर है उदय प्रकाश, इनके बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन आप लोग के बुक में दिया गया है अभी उसको हम लोग समझे नहीं हैं, तो अभी चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हुआ है। तो चलिए अब लेखक यानी कि उदय प्रकाश के बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन, जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। यहाँ तक फिर से ले लीजिए स्क्रीन शॉट। हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये रहा लेखक यानी कि उदय प्रकाश का इमेज फोटो है और उतना साफ और क्लियर नहीं आया है। आप लोग इसको गूगल पर सर्च करके देख लेंगे इमेज ऑफ उदय प्रकाश, तो और साफ और क्लियर दिखाई दे देगा आप लोगों को। तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो गूगल पर इनका फ़ोटो अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। फिलहाल इनके बारे में सारा इन्फॉर्मेशन देखिए, सारा डिटेल्स आप लोगों के बुक में दे दिया गया है। उदय प्रकाश का जन्म 1 जनवरी उन्नीस सौ बावन को हुआ था। कहाँ पर? तो सीतापुर अनूपपुर मध्य प्रदेश में। याद रखना है, क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, इनफैक्ट कई बार पूछा जा चुका है। इनके माता का नाम था गंगा देवी और पिताजी का नाम था प्रेम कुमार सिंह। शिक्षा की बात कर लें तो इन्होंने बीएससी के साथ साथ एमए किया था हिंदी सब्जेक्ट में, सागर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश से। और वृत्ति की बात कर लें, कौन कौन सा ये काम किए, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली के भारतीय भाषा विभाग में कुछ समय तक ये अध्यापन करवाए थे, यानी कि टीचिंग का काम किए थे। संस्कृति विभाग मध्य प्रदेश सरकार में विशेष कर्तव्यस्थ, अ, अधिकारी थे ये। दिनमान के संपादन विभाग में कार्य करते थे, यानी कि दिनमान नाम के संपादन विभाग में इन्होंने काम किया था। याद रखना है, क्वेश्चन पूछ देता है। संडे मेल नई दिल्ली में सहायक संपादक रहे। प्रेस, एक मिनट रुक जाए, हाँ, press trust of India, press trust of India के टेलीविज़न विभाग में विचार और पटकथा प्रमुख थे। टाइम्स रिसर्च फाउंडेशन में पत्रकारिता का अध्यापन इन्होंने किया और उसके बाद से अंग्रेजी पत्रिका एमिनेंस का संपादन इन्होंने किया, वगैरह वगैरह ढेर सारे इन्होंने काम किए थे। ठीक है, संप्रति की बात कर लें, इनका लेखन स्वतंत्र था, ये कहानी भी लिखते थे, कविता भी लिखते थे और इन्होंने अनुवाद भी किया था। फिल्म निर्माण, अखबारों तथा फिल्मों के लिए ये लेखन किया करते थे। फिल्म बनाने के लिए स्क्रिप्ट वगैरह लिखा करते थे। अखबारें, अखबार जो होता है ना, उसमें भी ये लेखन का काम किए थे और फिल्मों का भी इन्होंने लेखन किया, यानी कि इन्होंने फिल्म भी लिखे थे। कृतियाँ की बात कर ले, मतलब इन्होंने क्या क्या लिखा, तो सबसे पहले तो कहानी का नाम देख लीजिए। ढेर सारे इन्होंने कहानी लिखे, जैसे कि दरियाई घोड़ा, तिरिश, जो कि आप लोग अभी पढ़े तिरिश नाम का कहानी, और तिरिश और अंत में प्रार्थना, पाल गोमरा का स्कूटर, पीली छतरी वाली लड़की, दत्तात्रेय के दुख, अरेबा परेबा, मोहनदास, मैंगोसील, ये सब क्या है? ये सब इन उदय प्रकाश के द्वारा लिखा गया कहानी है। और देखिए ये है सुनो कारीगर, अबूतर कबूतर, रात में हारमोनियम, ये तीनों क्या है? ये कविता का संग्रह है, यानी कि कविता का किताब का नाम है। और उसके बाद से आगे दिया गया है ईश्वर की आँख, ये निबंध है जो कि आलोचनात्मक निबंध है। कला अनुभव, इंदिरा गांधी की आखिरी लड़ाई, लाल घास पर नीले घोड़े, रोमियो, रोमिया रोला का भारत, ये सब क्या है? अनुवाद है, यानी कि ट्रांसलेट किए गए हैं दूसरे शब्द से, ठीक है, दूसरे भाषा से शब्द बोल रही हूँ मैं, दूसरे भाषा से। और उसके बाद से इन्होंने फिल्म टीवी में भी काम किया था, अनेक धारावाहिकों, सीरियल वगैरह देता है ना, तो अनेक बहुत सारे धारावाहिकों और टीवी फिल्मों में इन्होंने स्क्रिप्ट भी लिखे थे और ये इनका कार्य जारी है, ये अभी तक ये काम करते हैं और धारावाहिक वगैरह में, टीवी फिल्मों में ये स्क्रिप्ट लिखा करते हैं।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर ट्वेल्व, Tirichh नाम का जो चैप्टर है यहाँ पर फाइनली पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाता है। पूरी कहानी मैं आप लोगों को बता दी, लेखक के बारे में तो समझ ही गए, पूरा कहानी कंप्लीट हो जाता है, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। तो आप लोगों को कैसा लगा पूरा चैप्टर, समझ में आया कि नहीं, कमेंट में लिख कर बताएं और दूसरे के पास भी इस वीडियो को शेयर कर दें, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने ज़्यादा आप लोग के रिश्तेदार हैं सभी रिश्तेदारों के पास आप लोग शेयर कर दें, ताकि वो लोग भी इस कहानी को सुन सके और वो लोग भी इमोशनल हो सके। देखते हैं कि आपके अपने रिश्तेदार जो हैं वो कितने इमोशनल होते हैं, तो इसलिए वीडियो को शेयर करें, सभी को सुनाएं ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उसके साथ साथ अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें। देखिए कहानी इमोशनल लगी, अगर आप लोग को कहानी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें फटाफट, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। और चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।